कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime Tv, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। प्राइम डिबेट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चौबीस चुनाव को देखते हुए लगातार रणनीति बनाई जा रही है और प्रत्येक वर्ग को अपने पाले में करने का प्रयास लगातार सभी पार्टियों का जारी है। बस जरूरी भी है क्योंकि चुनाव बड़ा महत्वपूर्ण है और आम चुनाव के माध्यम से स्पष्ट हो जाएगा कि आने वाले समय में सरकार किसकी बनेगी। खैर, चुनाव तो अगले साल है और उसके बाद परिणाम भी अगले साल ही आएंगे चुनाव के बाद, और इस तस्वीर स्पष्ट हो जाएगी कि इस बार सरकार किसकी बनी है। जहां बीजेपी इस बार बोल रही है कि अब की बार चार सौ पार, अब की बार हैट्रिक, और सबसे महत्वपूर्ण बात है उत्तर प्रदेश में अस्सी सीट जीतने का खुलकर दावा कर रही है और जिसकी तैयारियां लगभग हम देख रहे हैं मई से शुरू हो चुकी है। तैयारियां तो खैर बहुत लंबे समय से चल रही हैं क्योंकि बीजेपी हमेशा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन की चुनावी रोड मोड में रहने वाली पार्टी है और जब चुनावी मोड में रहने वाली पार्टी है तो तैयारी हमेशा चलती रहती है। मई से कवायद और सक्रियता से चल रही है। टिफिन पे चर्चा, चाय पे चर्चा, प्रेस वार्ता के माध्यम से अपने कार्यकाल को बताने की नीति। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण बात है जनता से संवाद स्थापित करने के लिए जनसंपर्क अभियान भी लगातार चल रहा है बीजेपी की स्थिति। और इसके अलावा अभी हाल में जो तैयारी चल रही है वो ये चल रही है कि जो चौदह सीटें बीजेपी हारी थी दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में, उन चौदह सीटों को जीता कैसे जाए उसको लेकर भी लगातार यहां पर रणनीति बनाई जा रही है। और इससे महत्वपूर्ण बात यह है कि बीजेपी अब वोटर्स जो नए मतदाता बने हैं उनके बीच में अपनी नीति और अपना काम पहुंचाने के लिए वोटर्स चेतना अभियान भी शुरू करने जा रही है, जिसके लेकर आज बैठक भी हुई है। और जो बीजेपी कार्यकर्ता है, बीजेपी के बड़े नाम है, बीजेपी के नेता हैं, बीजेपी के मंत्री हैं, ये नए मतदाताओं के बीच में जाकर सरकार की उपलब्धियों को बताएंगे। उत्तर प्रदेश की बात हम कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर सीट जीतने का दावा कर रही है बीजेपी, वो भी कितनी, अस्सी। अब चूंकि रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है इसलिए यहाँ पर कोई भी उत्तर प्रदेश को सिरे से खारिज नहीं कर सकता है और सभी उत्तर प्रदेश को लेकर गंभीर हो। यहाँ की I N D I A के गठबंधन में जो दल है, चाहे समाजवादी पार्टी की बात करें, कांग्रेस की बात करें, आम आदमी पार्टी की बात करें, सभी उत्तर प्रदेश को लेकर नजरें बनाए हुए हैं और तैयारियां लगातार चल रही है। हमने देखा है कि चौदह चुनाव था, सत्रह चुनाव था, उन्नीस चुनाव था, बाईस चुनाव था, इन चुनावों के दौरान लगातार बीजेपी सम्मेलन कराती रही है। हर वर्ग का सम्मेलन कराया बीजेपी ने और उसका लाभ भी बीजेपी को मिला और तमाम वर्गों ने वोट बीजेपी को दिया और बीजेपी यहाँ पर सत्ता में आई थी दूसरे काल काल में और यहाँ पर उत्तर प्रदेश में सैंतीस साल पुराना मिथक भी तोड़ दिया था।
तो उसी पटकथा पर शायद अब समाजवादी पार्टी भी एक नई नीति के साथ चलती नजर आ रही है। हालांकि सम्मेलन समाजवादी पार्टी भी कराती थी, पर इस बार नए सिरे से लोक जागरण यात्रा, साइकिल यात्रा के बाद अब यहाँ पर सम्मेलन कराए जा रहे हैं। कल राजधानी लखनऊ में ओ बी सी वर्ग का सम्मेलन कराया गया, तमाम लोग आए थे। वहां पर संकल्प लिया गया कि आने वाले चौबीस चुनाव में बीजेपी को उखाड़ फेंकना है, बीजेपी को हटा देना है। और ऐसा ही एक और सम्मेलन समाजवादी पार्टी के आज प्रेस कार्यालय में हुआ और यहाँ तक जब प्रेस कार्यालय में ये कार्यक्रम हुआ तो उस प्रेस कार्यालय का नाम भी आज के लिए मुलायम नगर कर दिया गया। यानी आज दिवंगत समाजवादी पार्टी के संरक्षक, चार बार के मुख्यमंत्री और सबसे महत्वपूर्ण बात है रक्षा मंत्री रहे मुलायम सिंह को भी उसी तरह याद किया गया, जिसको लेकर लगातार समाजवादी पार्टी अपने आधार को, पृष्ठभूमि को बताती है जनता के बीच में। और इस सम्मेलन में अल्पसंख्यक वर्ग के तमाम बड़े नेता शामिल हुए, चाहे महाराष्ट्र के प्रदेश अध्यक्ष अबू आजमी की बात करें, चाहे मुरादाबाद से सांसद एस टी हसन की बात करें, और चाहे अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ या अल्पसंख्यक सभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष समाजवादी पार्टी के इकबाल कादरी की बात करें, सबने यहाँ अपनी बातें कही। और जब पसमांदा समाज के बीजेपी में जाने को लेकर बात पूछी गई, उन्होंने कहा कि समाज ना बीजेपी के कभी साथ था और न कभी जाएगा, और मुस्लिम वर्ग हमेशा समाजवादी पार्टी का साथ दिया है और आने वाले समय में देगा। पर इस सम्मेलन में आजम खान नहीं आए। कहा गया कि शायद उनकी कोई तारीख थी, पेशी थी, इस कारण वो नहीं आए, पर उनके पुत्र अब्दुल्ला आजम इस सम्मेलन में जरूर आए थे। पर जिस तरह से इस सम्मेलन के माध्यम से समाजवादी पार्टी अपनी पुराने वोट बैंक को बेहतर करने की कवायद में जुट गई है, कहीं ना कहीं ये जरूरी हो गया है, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी तमाम सम्मेलन के माध्यम से उनके वर्गों, जो उनके वर्ग हैं, जो उनके वोट बैंक है, उसमें लगातार शेयर लगाने का प्रयास करती रह रही है। और खासतौर से पसमांदा सम्मेलन के माध्यम से बीजेपी लगातार पसमांदा समाज को अपने पाले में करने का जो कवायद है वो और मजबूत करती नजर आ रही है। फिलहाल इस वर्ग सम्मेलन में क्या हुआ, अल्पसंख्यक लोगों ने क्या कहा, उनके नेताओं ने क्या कहा, समाजवादी पार्टी को लेकर उनके क्या विचार हैं और कितना जुड़ाव है, वो इन बयानों में सुन लेते हैं। फिर चर्चा को आगे बढ़ाते हैं कि आखिर इस वर्ग को अपने पाले में करने की जो कवायद दोनों पार्टियों में चल रही है, कौन इसमें सफल होगा।
कि पसमानदा तबके ये ये जो है बीच में अल्पसंख्यक समुदाय को तोड़ना चाहते हैं। हाँ। इस तरह से सारे लोग परेशान हैं, सब लोग मिले आज यहाँ पर कि सब मिल करके हम लोग अब की बार निकले वर्कर निकलेगा और जो India जो अपना गठबंधन बन रहा है, इस गठबंधन को मजबूत करके समाजवादी पार्टी और गठबंधन की कम से कम साठ सीटें चुन लाने का ये हम लोग का लक्ष्य की बात चुन लाएंगे। ये बीजेपी जो बहुत बड़ी षड्यंत्र वाली पार्टी है, स्याही खुद फेंकवाती है, खुद पाकिस्तान जिंदाबाद बोलवाती है, खुद ये सब काम करके जूता फेंकवाती है, उसके बाद ये सब काम कर रही है ताकि जो है ना लोगों की हमदर्दी बढ़े, और हमदर्दी नहीं बढ़ेगी अब इससे नफरत बढ़ेगी लोगों।
तो अल्पसंख्यक हैं उत्तर प्रदेश के, उस उनकी बैठक थी। अल्पसंख्यकों के जो हालात हैं वो सबको मालूम है। सबने अपनी चिंता व्यक्त करी उन हालात को देखते हुए, देश के हालात को देखते हुए, और इस बात का अज़म लिया गया कि हमारे देश की गंगा जमनी तहजीब, प्यार मोहब्बत को हमें हर हालत में हर कुर्बानी देके बरकरार रखना है। नफ़रतों की सौदागरी करके सिंहासन हासिल करने वालों को सबको नकारना है। हम सब मिलके, हम जैसे हमेशा से रहते आए थे, आज भी उसी तरह से रहते हुए प्यार मोहब्बत से हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद से देश को आगे बढ़ाना है।
चर्चा ये हुई है कि सबसे पहले तो हमारा वोट उमूमन काटा जाता है और वोट जो है तो संभालने के हम लोगों ने निर्देश दिए अपने अपने हलकों में जो है तो बूथ स्तर पर जो है तो वोट बढ़ाए जाएं और जिनका वोट कटा है उसको संभालाए जाएं मुकम्मल तौर पर। और जो हमारा गठबंधन बना है इंडिया बनाम, उस इंडिया का अपनी दफ़ा सपोर्ट किया जाए मुकम्मल तौर पर। समाजवादी को ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जिताने का काम किया जाए ताकि जो है आने वाले वक्त में चौबीस में इस सरकार को हटाया जा सके और बनामी इंडिया को सरकार दूसरी लाई जा सके।
तो सरकार को हटाया जा सके, ये कहना है समाजवादी पार्टी के अल्पसंख्यक सभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष इकबाल कादरी का। अब जो सम्मेलन हो रहे हैं उनसे चेतना जलाई जा रही है और सबसे महत्वपूर्ण बात है उनको अपने पाले में करने का पूरा प्रयास किया जा रहा है। महत्वपूर्ण चर्चा विषय है का, क्योंकि यहाँ पर अखिलेश यादव पूरी तरह से पीडीए पर अपनी कमान कसने की पूरी तरह रणनीति बना चुके हैं। हमारे साथ मेहमान जुड़ चुके हैं, आप सबको रूबरू करा दूं। भारतीय जनता पार्टी से किसी जैन अपनी बात रखेंगे, प्रवक्ता आम आदमी पार्टी से सैयद मोहम्मद तकी अपनी बात रखेंगे, समाजवादी पार्टी से विवेक पांडे अपनी राय देंगे, विशेष के रूप में यहाँ पर हमारे साथ गजेंद्र त्रिपाठी जी अपनी राय देंगे और वरिष्ठ पत्रकार के रूप में यहाँ पर जनाब आमिर साबरी अपनी महत्वपूर्ण समीक्षा करते नजर आएंगे। आप सभी का इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा पहला सवाल रहेगा वो रहेगा केसी जैन से। केसी जैन जी, किस तरह देखते हैं यहाँ पर जिस तरह से आप पसमांदा समाज का सम्मेलन चला रहे हैं, तो यहाँ पर अब समाजवादी पार्टी भी आपसे पीछे नहीं है, ये भी अब अल्पसंख्यक वर्ग को जो उनकी जो कि उनका परंपरागत वोट बैंक है उसको अपने पाले में करने का पूरा पूरा प्रयास करते नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि इस बार I N D I A को सपोर्ट करना है, क्योंकि जब मुस्लिम वर्ग का कोई नेता इस तरह की बात करता है कहीं ना कहीं उसका प्रभाव पूरे देश पर पड़ता है, केवल उत्तर प्रदेश की हम बात नहीं कहेंगे। तो ये आपके लिए कहीं ना कहीं नुकसानदेह है, क्योंकि जो आपकी जो नीति रही है, जो रणनीति पिछले कई महीनों से बन रही है कि मुस्लिम वर्ग को खासतौर से पसमांदा समाज को अपने पाले में किया जाए, और जिसको देखते हुए अभी आपने हाल में ही संपन्न हुए निकाय चुनाव में आपने बड़ी संख्या में मुस्लिम वर्ग को टिकट भी दिया था, कैसे देखते हैं?
जनता पार्टी कभी भी कोई भी चुनाव हल्के में नहीं लड़ती।
अच्छा।
दूसरी बात यह है कि रही बात तैयारी की, तो भारतीय जनता पार्टी अपनी पूरी तैयारी में है।
जी, जी।
जिस प्रकार से हमारा महाजनसंपर्क अभियान चल रहा है, पार्टी का हमारी एक एक कार्यकर्ता, एक एक वर्कर सक्रिय रूप से जिस प्रकार से लगा हुआ है, उसके साथ ही साथ पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं वो भी सारे के सारे जनसंपर्क कर रहे हैं, मीटिंगें कर रहे हैं, बैठकें कर रहे हैं।
जी, जी जी, जी जी, जी,
वो चाहे चाय पे चर्चा हो, चाहे टिफिन पे चर्चा हो, या बड़ी बड़ी मीटिंगें हों, हर तरीके से जनता के बीच में अपनी बात को रखने का काम हम लगातार कर रहे हैं।
जी, जी जी, अच्छा।
तो ऐसा नहीं कि हमारी तैयारी कहीं पे पीछे है। दूसरी बात जो आपने कही कि भाई आप मुस्लिम वर्ग में पसमांदा मुस्लिम समाज के संपर्क में, तो देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं। पहले कभी इस तरीके की चीजें परसेप्शन बनाया गया कि भारतीय जनता पार्टी केवल और केवल शिया समुदाय से जुड़ी हुई है।
जी जी,
फिर अब परसेप्शन बनाया जा रहा है कि पसमांदा मुस्लिम समाज से सिर्फ भारतीय जनता पार्टी जुड़ी हुई है।
जी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास मॉडल लेकर के आगे बढ़ रही है।
अच्छा। अच्छा।
और हमारे आ, हमारे जितने भी मंत्री हैं और जितने भी हमारे संगठन हैं, उन सारे अनुषांगिक संगठनों में ऐसा नहीं है कहीं पे भी मुस्लिम वर्ग को अछूता समझा गया या उनको छोड़ा गया।
हम्म जी, अच्छा।
लेकिन हाँ, एक परसेप्शन जरूर तैयार किया गया कि जिस प्रकार से पहले कहा गया कि सिर्फ और सिर्फ शिया समाज भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ है, अब परसेप्शन तैयार किया जा रहा है कि नहीं नहीं केवल और केवल पसमांदा मुस्लिम समाज जुड़ा हुआ है।
जी,
देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
जी अच्छा।
समाज का, मुस्लिम समाज के हर एक समाज का वर्ग हमसे जुड़ा हुआ है और हम तो सबका साथ साथ सबका विकास का मॉडल लेकर के आगे बढ़ रहे हैं।
अच्छा।
केवल मुस्लिम समाज ही नहीं, केवल कोई जात विशेष ही नहीं, केवल धर्म विशेष ही नहीं, हम तो हमारा मॉडल भारतीय जनता पार्टी का जो मॉडल है वो सबका साथ सबका विकास का मॉडल है।
क्या बात है। हम्म हम्म अच्छा।
हम तो सबको साथ में लेकर के चल रहे हैं।
हम्म
लेकिन क्या है कि जिन पार्टियों को, जिन विपक्षी पार्टियों को कोई मुद्दा नहीं मिलता है, वो जाति और धर्म को मुद्दा बनाते हैं।
अच्छा।
वो पहले तो जाएंगे दलितों के घर में भोजन करेंगे और भोजन के नाम पे क्या करते हैं कि अपना भोजन वी I P भोजन पैक करा करके लेके जाएंगे और उनको अछूत समझते हैं।
जी जी हम्म
फिर जा करके जो है इत्र और तमाम सारे सुगंधित पदार्थों का इस्तेमाल करते हुए वी I P स्नान भी वो करते हैं।
हम्म अच्छा। अच्छा।
तो उनकी कथनी और करनी में अंतर है।
अच्छा।
भारतीय जनता पार्टी की कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं है। और हमने जो काम किया है खास करके, और जो हर एक वर्ग के लिए काम किया, अगर आप देखिए कि अगर किसानों के लिए पैंसठ हजार करोड़ रुपए की योजना है, जिसमें छह हजार रुपए किसान को
अच्छा। अच्छा। हम्म
सालाना उनको लाभ मिल रहा है किसान सम्मान निधि, तो उसमें क्या मुस्लिम वर्ग को अछूता छोड़ दिया गया है?
हम्म। अच्छा।
अगर उत्तर प्रदेश में पांच लाख लोगों को आवास मिलते हैं तो क्या उसमें मुस्लिम वर्ग के लोग नहीं है?
हम्म। हम्म।
और हमें तो लगता है कि अगर देखा जाए कि आजादी के इतने समय बाद में भी मुसलमानों का वोट तो सबने लिया, लेकिन मुसलमानों के लिए काम नहीं किया।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा।
यही कारण है कि आज मुस्लिम वर्ग हमारे साथ खुल करके जुड़ा हुआ है।
हम्म। अच्छा।
आप देखिए वो सीट जहां से आजम खान साहब सांसद हुआ करते थे, वो सीट जहां से वो विधायक हुआ करते थे, आज वो सीटें भी भारतीय जनता पार्टी जीत रही है।
हम्म। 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 अच्छा।
क्यों जीत रही है? क्योंकि और वहां पे पचास परसेंट ज्यादा मुस्लिम की आबादी भी है, उन विधानसभा सीटों को भारतीय जनता पार्टी जीत रही है।
हम्म।
तो इसका मतलब स्पष्ट है कि मुस्लिम भाई हमको वोट दे रहे हैं, हमको पसंद कर रहे हैं, हमारे साथ में है।
अच्छा। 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 अच्छा।
क्यों? क्योंकि सबने सिर्फ क्या किया, वोट लिया मुस्लिम समाज का, लेकिन उनकी स्थिति जस से तस रही, बद से बदतर रही उनकी स्थिति, उनका इस्तेमाल किया गया।
अच्छा। अच्छा। ठीक है। ठीक है।
हाँ, कहीं ना कहीं तुष्टिकरण के नाम पर कुछ विशेष समाज को लाभ दिया गया।
ठीक। चलिए। चलिए ठीक है।
जितनी योजनाएं सब एक ही परिवार को लाभ दिया जा रहा है।
ठीक है।
अगर एक परिवार के सांसद हैं, उसी परिवार के जो है विधायक हैं, माँ सांसद है, बेटा विधायक है और पिताजी एम एल सी है, इस तरीके की योजनाओं का लाभ दिया गया।
चलिए। जी। जी। क्या बात है, अति सुंदर बात, अति सुंदर बात।
तो जो लाभ दिया गया ना, एक ही परिवार को दिया गया।
चलो ठीक है, ठीक है केसी भाई, मेरे तो ठीक है, ठीक है।
भारतीय जनता पार्टी ये नहीं कर रही है। भारतीय जनता पार्टी, जो आपने कहा ना गौरव जी, जो आपने कहा कि पसमांदा समाज, पसमांदा नहीं, जो भी पिछड़ा वर्ग है, जो भी मुसलमानों में जिनकी स्थिति भी बद से बदतर रही है, दलितों से बदतर रही है, उनको अपने साथ लेके चल रहे हैं।
हम्म। जी। अरे पसमानदा आप लिखते हो, मैं बोल लेता हूँ, क्या गलत कर रहा हूँ? आप लिखते ही हो पसमानदा समाज, मैं क्या गलत बोल रहा हूँ भाई? पसमानदा समाज आप ही लिखते हो, मैं थोड़ा लिखता हूँ, तो मैं बोल दिया।
नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, आप सही कह रहे हैं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं सिर्फ पसमांदा नहीं, सिर्फ सिर्फ पसमांदा समाज नहीं गौरव जी, हम तो उस जिसकी स्थिति वास्तव में बद से बदतर रही उसको साथ में लेकर के चल रहे हैं।
हाँ, आप लिखिए मुस्लिम वर्ग, आप लिखिए मुस्लिम वर्ग सम्मेलन, मैं वही बोलूंगा। हाँ जी जी। अरे भाई, अरे केसी भाई, आप पसमानदा समाज के नाम सम्मेलन कराते हैं तो मैं वही बोलूंगा। आप बोलिए मुस्लिम वर्ग सम्मेलन तो मैं वो बोलूंगा, फिर इसमें ऐसी नाराजगी वाली बात कौन सी है?
नहीं नहीं, वो वो समाज समाज का जो देखिए, जो लोग मीटिंगें रखते हैं, समाज का वर्ग जो मीटिंग रखता है वो इस तरीके की मीटिंग का नाम रखता है।
जी। हम्म, अच्छा। चलिए। चलो ठीक है।
हमारे पार्टी के नेता वहां पर जाते हैं, वो सबका साथ सबका विकास का मॉडल लेकर के जाते हैं।
चलिए ठीक है। चल चल ठीक है।
और दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन में जो ये लोग कह रहे हैं ना, तमाम सारी बातें जो लेके चल रहे हैं कि हम इनके साथ में, हम उनके साथ में, जिस प्रकार से आप देखिए कि अभी उत्तर प्रदेश में नगर निकाय चुनाव हुए, मेयर की एक सीट पे खाता नहीं खुला, वही स्थिति होने वाली लोकसभा चुनाव में अस्सी में से खाता नहीं खुलेगा, खाता।
जी। हम्म। जी। जी। चलो ठीक है। ठीक है, ठीक है। चल ठीक है, चलो ठीक है। किसी भाई मेरे दो सवाल हैं, आप बता दीजिए, फिर मैं विवेक पांडे को लेता हूँ। एक सवाल, आपने कहा कि ये वर्ग हमारे साथ है, मुस्लिम वर्ग हमारे साथ है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, बधाई आपको। आपको कब लगा कि ये वर्ग आपके साथ है?
कब महसूस हुआ ये वर्ग आपके साथ है?
देखिए, जनता के बीच में जो पार्टी जिसके लिए काम करेगी वो वर्ग उसके साथ में आएगा।
हाँ, कब महसूस हुआ बता दीजिए। हम्म। अच्छा अच्छा,
वो आप देखिए जितनी भी योजनाएं हैं, क्या
नहीं ये वर्ग आपके साथ कब आया, थोड़े बताएंगे आप कब ये वर्ग, मुस्लिम वर्ग आपके साथ आया, ये बता दीजिए मेरे, तो मैं थोड़ा अंदाज लगा पाऊँ।
जी, जब हमें काम करने का अवसर मिला, जब हमारी सरकार ही नहीं थी, जब नहीं नहीं हाँ देखिए, जब हमारी सरकार आई हमने करके दिखाया कि हम कोई भेदभाव नहीं करते।
अच्छा, चौदह से चौदह से मान ले, चौदह से मान ले इसको। अच्छा अच्छा,
उसके बाद क्या हुआ, तमाम सारी योजनाएं चाहे केंद्र की हो चाहे प्रदेश की हो, उनमें जो लाभ मिला जनता को, खास करके मुस्लिम वर्ग को जो लाभ मिला, तब मुस्लिम वर्ग को इस चीज का एहसास हुआ कि अगर कोई हमारा भला कर सकता है तो भारतीय जनता पार्टी है।
चल जी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात कही है जी।
और यही कारण है कि चाहे आजमगढ़ हो और चाहे जो है आजम खां की सीट हो, दोनों की दोनों सीटों पे भारतीय जनता पार्टी काबिज होती है।
चाहे रामपुर हो। अच्छा, चलो ठीक है ठीक है, चले हो गया हो गया।
किसके किसके सहयोग से?
कैसी भाई, कैसी भाई, मेरा सवाल ले लीजिए पूरा।
इन्हीं मुस्लिम भाइयों के सहयोग से दोनों शासकीय सीटें उपचुनाव में हम जीत जाते हैं।
अरे सवाल ले लीजिए, सवाल ले लीजिए। आपने कहा कि चौदह में जब आपको काम करने का मौका मिला, आप सत्ता में आए, बहुत अच्छी बात है। तो चौदह में तो इकहत्तर सीटें आई थी, उन्नीस में चौंसठ हो गई।
जी
तो अगर इस वर्ग ने आपका साथ दिया तो सीटें कम क्यों हो गई? पहला सवाल। बाईस के चुनाव में पहले आप जब सत्रह में आए थे तो सवा तीन सौ ज़्यादा सीटें लेके आए थे, उसके बाद इस बार जब चुनाव हुआ है तो आपकी सीटें कम हो गई हैं, पचास से ज़्यादा सीटें कम हो गई हैं। तो अगर ये वर्ग आपका साथ दे रहा है तो आपकी सीटें यहाँ पर कम क्यों हो रही हैं? और और जो गठबंधन है खासतौर से समाजवादी पार्टी, वो सत्रह में सैंतालीस सीटों पे आए थे, उस बार एक सौ दस सीटों पे आ गए, उनकी सीटें बढ़ रही हैं। फिर आप किस आधार पर कह सकते हैं कि वर्ग आपके साथ है?
जी
जी।
नहीं नहीं देखिए, वर्ग का ये है कि जो सीटें हम कभी नहीं जीते उन सीटों पे भारतीय जनता पार्टी।
हम्म। अच्छा अच्छा।
आप देखिए कि जहां पचास परसेंट मुस्लिम वोटर थे, जहां पे भारतीय जनता पार्टी का कभी खाता नहीं खुलता था, अगर उन सीटों को हम जीत रहे हैं तो इस बात पे मोहर लगती है कि आज समाज का हर वर्ग भारतीय जनता पार्टी के साथ।
हम्म। जी। अच्छा। हम्म हम्म हम्म। छत्तीस परसेंट की वोटिंग अगर होती है वो जीतना जीता माना जाएगा किसी भाई क्या?
और
इतनी कम वोटिंग होती है, कम वोटिंग पे जीतना जीतना माना जाएगा क्या?
जी देखिए, बात कम वोटिंग का अगर फार्मूला है, ज्यादा वोटिंग का फार्मूला है तो सब पार्टियों पे लागू होता है ना।
हम्म।
अगर इस तरीके से मूल्यांकन करेंगे तो सारी पार्टियों का इसी तरीके से मूल्यांकन होना चाहिए, केवल भारतीय जनता पार्टी का ही क्यों?
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है ठीक है ठीक है भाई।
कम आप देखिए, अगर हिमाचल में हम हारे हैं, कितना डिफरेंस है, कितना डिफरेंस है, बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस है।
जी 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 जी
उस सीटों पे तो सिर्फ तीन सौ, चार सौ, पांच सौ सीट वोटों का डिफरेंस है।
जी
तो इसका मतलब तो हिमाचल में हमारी सरकार है, फिर फिर तो कांग्रेस सरकार को स्वीकारना नहीं चाहिए अगर वोटों की डिफरेंस की बात हो रही है, कम वोटिंग की बात हो रही है।
जी। अच्छा, ठीक ठीक है ठीक।
तो देखिए, जो फार्मूला अगर कोई भी हो तो हर पार्टी पे लागू होगा वो।
तो कुल मिला के अल्पसंख्यक वर्ग आपके साथ में है। चल, तो कुल मिला के जो अखिलेश यादव जिस पीढ़ी की बात कर रहे हैं वो आपके साथ है, ये मान लूं मैं?
जी
पीडीए आपके साथ?
नहीं देखिए, नहीं देखिए अखिलेश श्री अखिलेश यादव जी जिस प्रकार से उन्होंने कांग्रेस के साथ गठबंधन किया है और इसके पहले भी उन्होंने गठबंधन किया, लेकिन गठबंधन से कोई लाभ होता हुआ उनको नहीं दिखाई दिया, फिर गठबंधन टूट गया।
हम्म जी जी, अच्छा, जी
अब कितनी पार्टियों के साथ गठबंधन है, उनमें से कौन कौन सी पार्टी किस किस प्रदेश में उतरेगी, केवल अपने अपने स्टेट में उतरेंगी या हर एक स्टेट में दो चार पांच पार्टियों को टिकट वो देंगे, या केवल कांग्रेस और प्लस जिस पार्टी की बहुतायत में सरकारें जिस स्टेट में रही हैं सिर्फ उन उन दो दो पार्टियों तीन तीन पार्टियों का गठबंधन रहेगा, ये तो उनका विषय।
जी, जी, चले, ठीक है, ठीक है, जी, ठीक है, अच्छा ठीक है,
लेकिन अभी जब वो सीटों का बंटवारा होगा कांग्रेस के द्वारा, तब ये तय होगा कि वास्तव में समाजवादी पार्टी को उत्तर प्रदेश में कितनी सीटें लड़ने को मिल रही हैं।
चलिए, ठीक है, ठीक,
लेकिन वर्तमान में जो स्थिति है गौरव जी, मात्र तीन सीटें समाजवादी पार्टी के पास है और उन्होंने समाजवादी पार्टी ने इसके पहले कांग्रेस के साथ भी गठबंधन किया और बी एस पी के साथ भी गठबंधन किया।
हम्म, अच्छा ठीक है, मुझे भी पता है, ठीक है, ठीक है, कैसी भाई हो गया। मैं मैं भी बेबी पांडे को लेता हूँ। बेबी पांडे, बेबी भाई, भाई आपने भी सम्मेलन कराने शुरू कर दिए, अच्छी बात है।
जी।
सम्मेलन के माध्यम से यहाँ पर रणनीति बनाई जानी जरूरी है, अच्छी बात है, मैं इस बात को सराहता हूँ। पर यहाँ केसी भाई बोल रहे हैं कि आपके साथ कोई जाने वाला नहीं है। जो मुस्लिम वर्ग है वो समझ चुका है कि आप केवल केवल छलते आए हैं, आपने केवल उनका वोट लिया है, उनका कोई फ़ायदा नहीं किया है, केवल उनको तकलीफ दी है, केवल उनको छलाया है। और इस बार ये वोट वर्ग बीजेपी के साथ जाने को तैयार है और तमाम सीटें के जो जीत के आंकड़े हैं वो बता रहे हैं कि वर्ग अब बीजेपी के साथ जाने वाला है। कैसे देखते हैं बेबी पांडे?
गौरव भाई, पहले तो मैं पूरे मंच को आज प्रणाम करूंगा, अनुमोदन के साथ अपनी बातों को अभिव्यक्त करने की अनुमति चाहूंगा।
जी जी
मैं बहुत देर से केसी जैन जी को सुन रहा था और बात आई जब खाना खाने के ऊपर केसी जैन जी ने एक वक्तव्य दिया तो मुझे थोड़ी सी हंसी इसलिए आ गई थी कि सावित्री बाई फुले जो भाजपा की सांसद हुआ करती थी, उन्होंने अपने नेताओं के खिलाफ मोर्चा खोला था और उनके कुछ वक्तव्य थे कि भाजपा के नेता जब किसी दलित के घर खाना खाने जाते हैं तो खाना बनता कहीं और है, खाना बनाता कोई और है, बर्तन कहीं और से आता है, खाना परोसता कोई और है।
जी जी हाँ, जी अच्छा, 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 क्या बात है
और आज तक इतिहास में जितने भाजपा नेताओं ने दलित के दलित परिवारों के घर खाना खाया है, देख लीजिएगा कोई भी दलित साथ में खाना खाने नहीं बैठता है।
जी, हम्म,
आश्चर्य होता है देख के कि दलित के घर भोजन करने जा रहे हैं और दलित ही भोजन से गायब है, दलित की थाली गायब है।
अच्छा, अच्छा, अच्छा,
सुरेश राणा, मंत्री सुरेश राणा ने जब एक दलित के घर खाना खाया था तो बीजेपी विधायक जो मोती सिंह है उन्होंने कहा था उस दलित परिवार का उद्धार हो गया।
हाँ,
ये सोच जो है ये एक मानसिक विकृतता और कहीं ना कहीं भेदभाव समाज में किस स्तर तक भाजपा के लोगों में है, इसको सत्यता के साथ साबित करना।
बोल।
अच्छा, हम्म
दूसरी बात, बहुत सही बात है, पसमानदाओं की बात होनी चाहिए, हर वर्ग की बात होनी चाहिए, लेकिन सिर्फ बात होनी चाहिए। क्या उस बात की आड़ में जो भाजपा में सबसे बड़े नेतृत्वकर्ता कहे जाते हैं अमित शाह, गृहमंत्री है देश के, उनका मंत्रालय भ्रष्टाचार में नंबर एक पे आता है।
हम्म अच्छा। अच्छा।
छियालीस हजार छह सौ तिरालीस शिकायतें गृह मंत्रालय के अधिकारियों के खिलाफ होती हैं, लेकिन बात होती है पसमानदाओं की।
अच्छा।
अमित शाह के नेतृत्व करने वाले मंत्रालय गृह मंत्री गृह मंत्रालय की बात नहीं होगी।
अच्छा।
सी ए जी की ऑडिट रिपोर्ट बताती है कि पेंशन योजना के फंड में हेराफेरी की गई है, आयुष्मान भारत योजना में कमियां निकालती है सी ए जी, अयोध्या डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में अनियमितता निकालती है सी ए जी।
हाँ। हम्म क्या बात है। हाँ।
लेकिन बात इन पे नहीं होगी, बात होगी पसमानदाओं पे, बात होगी जातिगत राजनीति पे, बात होगी मुद्दों मुद्दों से विहीन विषयों को भटका करके किस तरीके से केवल सामान्य व्यक्ति के मस्तिष्क में केवल और केवल जाति भेद पैदा करके वर्गीकरण करके उसको उलझाए रखने में।
अच्छा। अच्छा, ये बात कौन कर रहा है बेबी भाई?
मैं कह रहा हूं कि
बेबी भाई ये बात कौन कर रहा है? ये वर्गीकरण करने की बात कौन कर रहा है?
ये तो इतिहास है, धर्म की राजनीति कौन करता है, ये तो इस देश का शाश्वत इतिहास है।
अच्छा, अभी आपने क्या, जी जी बोलिए, बोल लीजिए।
मैं तो आज खुश हूँ, मैं मेरी बात आ जाए मेरी बात आ जाए मैं खुश हूँ, हमारे राजनीतिक विश्लेषक भी बैठे हैं और मैं खुश हूँ आज एक बात से कि कितनी चिंता है भाजपा को मुस्लिम वर्ग को लेकर के।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
सीए जब मुझे लगता है कि जब प्रोटेस्ट करते हैं मुस्लिम वर्ग के लोग सी ए एन आर सी को लेकर के, तो किस तरीके से उनके ऊपर लाठियां चलती हैं, किस तरीके से देशद्रोह का कानून थोपा जाता है, किस तरीके से अभिव्यक्ति को दबाने का प्रयास किया जाता है और किस तरह से उस आंदोलन की आलोचना में क्या क्या शब्द कहे जाते हैं, तब वो मुस्लिम वर्ग नहीं दिखाई देता है।
जी जी। हाँ। अच्छा। अच्छा।
दूसरी बात, जब भाजपा के नेता चाकू की धार तेज करवाते हैं, जब कहते हैं घर में तीर और बाण रखो, जब कहते हैं कि इनको पाकिस्तान भेज दो, जब कहते हैं कि भाई भारत में अभिव्यक्ति की आजादी के नाम पे ये वो आ, आ, क्या कहते हैं अराजकता नहीं, इनको अराजक कह दिया जाता है, जब कहते हैं आर्थिक बहिष्कार करो मुस्लिम वर्ग का, तो मुझे लगता है कि देखिए भाजपा जिस दिन ऐसे नेताओं पे एक मंच पे ला करके माफी मंगवा देगी मुस्लिम समुदाय से, उस दिन इनकी नैतिकता सार्थक होगी।
हम्म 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 जी जी। क्या बात है।
और एक बात गौरव भाई, आप तो पत्रकार हैं, आरोप तो भाजपा लगाती थी सालों साल की एम वाई फैक्टर तो समाजवादी पार्टी का मजबूत आधार है, मुस्लिमों के लिए सबसे ज्यादा काम केवल और केवल समाजवादी पार्टी कर रही है, अधिकतर योजनाएं मुस्लिमों के लिए ला रही है।
जी। हाँ। हम्म हम्म
आज केसी जैन जी के शब्दों को क्या हो गया, आज क्या हो गया गौरव भाई, मैं तो पूछ रहा हूं आपके माध्यम से कि जो हमें आरोपित करते थे एम वाई फैक्टर, अब ये मानते हैं कि एम वाई फैक्टर एक स्वांग था, भ्रम था, झूठ फैलाया जा रहा था समाजवादी पार्टी के खिलाफ।
अच्छा। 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 अच्छा।
अगर ये था तो इसके लिए भी भाजपा को माफी मांगनी चाहिए आदरणीय अखिलेश यादव जी से और समाजवादी पार्टी के हर उस कार्यकर्ता से
अच्छा।
मतलब आज समाजवादी पार्टी ये कह रही है कि आपने कोई काम नहीं किया मुसलमानों के लिए,
जिसने समाज की महत्वपूर्ण विकास में अपने योगदान में भूमिका का निर्वहन करता रहा
कैसे भाई प्लीज,
आप स्वीकार करते हैं,
और भाजपा के लोग आरोपित करते रहे।
कैसे प्लीज, कैसे अभी नहीं, अभी नहीं, कैसे भाई, केसी केसी भाई अभी नहीं, अभी अभी पहला अभी
आप आप इस चीज को स्वीकार करते हैं कि
देखिए देखिए
अभी पहला टर्न है प्लीज।
आपने कोई काम नहीं किया।
शालीनता से, शालीनता से मैंने पूरी बात सुनी, मेरी बात आने दीजिए।
केसी भाई प्लीज, अभी नहीं, अभी नहीं, मौका दूंगा आपको केसी भाई, जवाब आपको देना है, ठीक है। बोलिए बोलिए बेबी भाई, बोलिए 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 बोलिए।
वही मैं कह रहा हूँ, डिबेट शालीनता से होनी चाहिए ताकि सबकी बात आ सके। भाई हम लोग कोई यहाँ पे परिपक्व मस्तिष्क के लोग बैठे हैं, सब बुद्धिजीवी हैं, सबकी मर्यादा का ख्याल होना चाहिए।
जी जी
केसी जैन जी से मैं मैंने आप इसलिए मैंने आपके माध्यम से कहा, मैंने सीधे उनसे कोई सवाल नहीं किया, लेकिन मैं उम्मीद करूंगा इन सवालों के जवाब आज आने चाहिए कि सालों साल तक भाजपा अपने बयानों से अचानक से पलट करके असहजता महसूस करने लगती है।
जी जी, चलिए जी ठीक है
पहले के इनकी स्मृति ईरानी जी का उदाहरण ज्वलंत है, वो तो इतिहास में दर्ज हो चुका है।
जी, जी
तीन सौ साठ रुपए चार सौ साठ रुपए के सिलेंडर पे कैसे रुदन प्रलाप करते थे, प्याज को लेकर कैसे माला पहन के प्रोटेस्ट करते थे, आज आवाज भी नहीं निकलती है।
चलिए,
महिला सम्मान की बातें करने वाले मणिपुर से लेके उत्तर प्रदेश से लेके न जाने कैसी कैसी विभत्स घटनाएं सामने आ रही हैं, रुदन प्रलाप कर कभी नहीं कर रहे हैं, आवाज तक नहीं निकलती है।
हम्म जी, क्या बात, क्या बात, ठीक है, चलिए
सदन तो छोड़ दीजिए, सदन में तो खुलकर झूठ बोला जा रहा है, सदन में तो सत्ताधारी सरकारें खुल करके झूठ बोलती हैं।
चलिए बे पांडे जी जी जी, चलिए ठीक है।
ये तो इतिहास बदल देते हैं इस देश का।
मेरा सवाल ले लीजिए बे भाई, मेरे दो सवाल ले लीजिए, छोटे सवाल है मेरे।
हाँ जी,
बहुत अच्छी बात कही आपने, मैं आपकी बात से बड़ा अच्छा लगा मुझे, केसी भाई की बात से भी बड़ा अच्छा लगा और आपकी बात से अच्छा लगा। दो सवाल मेरे बहुत अहम है। आपने यहाँ पर कैग रिपोर्ट की बात की, आपने गृह मंत्रालय में घोटाले की बात की, बहुत अच्छी बात की आपने। पर यह बताइए कि जब आप इतनी बात कह रहे हैं, इतना सब कुछ हो रहा है देश में, घोटाले हो रहे हैं, गलत हो रहा है, घटित हो रहा है, तमाम तरह की कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, और आप मुस्लिम वर्ग सम्मेलन कराने में व्यस्त हो गए, रोड पर कब आएंगे भाई? और जो बात आप स्मृति ईरानी को लेकर बता रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं विवेक भाई कि स्मृति ईरानी उस समय विपक्ष में हुआ करती थी, इस समय विपक्ष में आप हैं, तो आप टमाटर सिलेंडर लेकर कब रोड पे आएंगे?
हाँ ठीक है, ठीक है,
केवल बातें करना, सुन लीजिए मेरी बात को, पूरी बात आ लीजिए।
ठीक है, जवाब ले लीजिए, जवाब ले लीजिए, जवाब ले लीजिए,
उस समय कांग्रेस सर, कांग्रेस सरकार में थी और बीजेपी विपक्ष में थी, तो बीजेपी विपक्ष की भूमिका निभा रही थी, हंगामा कर रही थी, आलू और प्याज की, सुन लीजिए, आलू और प्याज की माला पहन के दौड़ रही थी, सिलेंडर लेके रोड पर प्रदर्शन कर रही थी।
हाँ जवाब ले लीजिए, जवाब ले लीजिए, ठीक है,
तो ये प्रदर्शन विपक्ष से होता नहीं है, तो ये प्रदर्शन तो आपको करना पड़ेगा ना।
ठीक है, ठीक है,
आप क्या चाहते हैं बीजेपी शासन में भी रहे और बीजेपी प्रदर्शन भी करे?
अब जवाब ले लीजिए, अब जवाब ले लीजिए, अब जवाब ले लीजिए।
बोल दीजिए, बोल दीजिए।
अगर समाजवादी पार्टी के लोगों ने आंदोलन नहीं किया तो हम पे एफ I R क्यों की गई? क्या सरकार को बैठे बैठे चेतना जागी कि समाजवादी पार्टी के कुछ कार्यकर्ताओं पे एफ I R करके पुलिस को व्यस्त कर दिया गया?
अच्छा। अच्छा।
अगर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता आंदोलन नहीं करते तो निकाय चुनाव में हमारे घर के सामने कार्यकर्ताओं की सड़कें क्यों उखाड़ दी गई?
अच्छा अच्छा।
अगर समाजवादी पार्टी का आंदोलन इनको आक्रोशित नहीं करता तो अखिलेश यादव जी के घर के बाहर पुलिस को छावनी में तब्दील क्यों कर दिया गया उस सड़क को? अगर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं का आंदोलन आपको इतना आक्रोशित और उग्र नहीं दिखाई देता है तो छात्र संघ के चुनाव क्यों बंद करवा दिए गए?
अच्छा। अच्छा।
अगर समाजवादी पार्टी के लोगों का आपको आक्रोश और आपको जनभावना उसके भीतर नहीं दिखाई देती है, तो केसी जैन जैसे केसी जैन जैसे लोग समाजवादी छोड़ करके, समाजवादी पार्टी छोड़ करके डर के भाजपा में क्यों चले गए?
हाँ, क्या बात है, मैं जवाब दूंगा आपको इस बात का जी। चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छी बात कही।
गौरव भाटिया जैसे लोग भाजपा में क्यों चले गए? मैं तो सवाल उठा रहा हूं।
हम्म, चलो ठीक है, अब मेरा, चलो ठीक है, आपने यहाँ पर चूंकि सवाल मुझसे किया बेबी भाई, जवाब मैं आपको दूंगा यहाँ पर जी।
अगर समाजवादी पार्टी की नीतियां, सुन लीजिए, अब बात तो पूरी होने दीजिए, आपने जवाब मांगा, मैं शालीनता से जवाब तो दे लूं, आप जवाब ही नहीं पूरा होने देते हैं।
हाँ बोलिए, जल्दी, समय समय हो रहा है, जल्दी बोलिए बोलिए बोलिए
मैं हाँ, मैं तो बिल्कुल समय नहीं व्यर्थ करना चाहता, मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ, कोई राजनीतिक दल हो, कोई राजनीतिक दल हो, आप देख लीजिए मर्यादा और शालीनता किस स्तर तक गिरती है कि भाजपा के लोग अपने नेताओं पे स्याही फिकवा करके आरोप लगाने का प्रयास करते हैं।
जी। हाँ हाँ हाँ, ठीक है,
तो इतनी निकृष्ट राजनीति हम नहीं कर सकते गौरव भाई, हम मुद्दों पे लड़ते हैं।
चलिए ठीक है, चल ठीक है बे भाई।
और अगर मुद्दों पे नहीं लड़ रहे होते तो सुन लीजिए एक अंतिम बात, हम आज विपक्ष में इतनी मजबूत ढाल बन करके सरकार के सामने नहीं खड़े होते कि ये सामंतवादी मानसिकता को पूरी तरह से उत्तर प्रदेश में थोपने का काम करते नहीं।
हम्म, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बेबे भाई, आप तमाम बातें कही, ये बताइए प्रदर्शन पूछ के कब होता है?
हमने तुम्हारा मोबाइल निकाल के तब लगाया था मैं तो।
प्रदर्शन कभी पूछ के होता है क्या?
तुमने देखा होगा मोबाइल
आंदोलन कभी पूछ के होता हो क्या?
इसने कहा, अरे मैं कब कह रहा हूँ प्रदर्शन पूछ करके होता है, हम तो कह रहे हैं, हम तो कह रहे हैं गौरव भाई, मैंने आपसे मैंने सिर्फ दो बातें की, मैंने दो बातें की, नहीं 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 सुन लीजिए, अरे भाई सुन लीजिए, अरे भाई सुन लीजिए, जब योगी जी का दौरा होता है किसी जिले में तो वहां पे कोई पीड़िता अगर उनसे मिलना चाहे तो उसको घर में नजर बंद कर दिया जाता है।
सुन लीजिए सुन लीजिए, हल्ला बोल क्या पूछ के होता है? और कब प्रशासन नहीं रोकता है? ये कौन सा इतिहास बता रहा है आपके प्रशासन नहीं रोकता है? प्रशासन रोकता है, नजरबंद भी करता है जी। अब आप आप ये सोचते हो कि हमको पहले नजरबंद कर दो। जी बोल दीजिए, सुना दीजिए। हाँ
मैं आपको उदाहरण दे दूंगा और बताइए, प्रत्यक्ष प्रमाण दे दूंगा।
बताइए, तब भी तब भी विपक्ष रोड पे नहीं आ रहा है, बताइए।
क्या बात कर रहे हैं आप? हम तो हम तो महत्वपूर्ण विपक्ष में हैं इस देश में, उत्तर प्रदेश में जो पीड़ित है उसको तो उसको तो जनता दरबार में न्याय नहीं मिलता।
हाँ चलिए, चलो ठीक है, हो गया हो गया, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है।
आप न्याय की बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की परिधि में।
विपक्ष विपक्ष ठीक है, विपक्ष ये चाहता है कि सरकार ने अगर रेट बढ़ाया तो स्मृति ईरानी दोबारा सिलेंडर लेके रोड पे आ जाए, यानी सरकार भी यहाँ पर बीजेपी चलाए
लेटर बने बना बने
नहीं, विपक्ष ये चाहता है कि स्मृति ईरानी ने जो वादे किए थे उस पर काबिज हो जाए।
और प्रदर्शन भी बीजेपी करे। चलो ठीक है, चलो ठीक है, चलो ठीक है।
विपक्ष ये चाहता है स्मृति ईरानी ने जो वादे किए थे उस पर काबिज हो जाए।
नहीं वो तो आपने बोल ही दिया कि स्मृति ईरानी अब क्यों नहीं बोल रही है। ठीक है, हो गया, चलिए ठीक है। सही मोहम्मद तकी,
बिल्कुल, महिला सम्मान पे भी नहीं बोलती है, महिला सम्मान पे नहीं बोलती है भाई।
अरे तो रोड पे आइए ना आप लोग, क्यों नहीं बुलवा रहे उनसे पूछिए।
दिल्ली में देखिए, दिल्ली में स्वाति मालीवाल महिला महिला आयोग की अध्यक्ष को धरना देना पड़ता है, फिर भी स्मृति ईरानी चुप है।
चलिए हाँ, तो मुझे तो अच्छा लगा भाई, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि स्वाति मालीवाल धरना दे रही है, मुझे बड़ा अच्छा लगा।
बड़ी संवेदनशील है भाई, बहुत संवेदनशील है, अरे बहुत संवेदन, कह तो रहा हूँ बहुत संवेदनशील है, बहुत संवेदनशील है भाई,
कम से कम इतने ऐसे लोग हमारे देश में बचे हुए हैं जो विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगा जी।
अरे बहुत संवेदनशील है, मैं तो कह रहा हूँ।
हाँ
लेकिन गृह मंत्री गृह मंत्री के अंदर संवेदना है क्या, ये भी सवाल पूछ लीजिएगा।
हाँ, चलो पूछता हूँ पूछता हूँ ठीक है। प्रवक्ता हमारी पार्टी सही मोहम्मद तकी भाई, आप भी लगातार इस राजनीति को देखते रहते हैं, उत्तर प्रदेश सक्रिय है, पर जिस तरह से यहाँ पर सम्मेलनों का दौर चल रहा है, आप भी लगातार सम्मेलन करते रहते हैं अलग अलग वर्गों के, कैसे देखते हैं सम्मेलनों को?
गृह मंत्री में संवेदना है, पूछ लीजिएगा जरा।
क्या लगता है ये वर्ग और पीडीए की बात जो यहाँ पर अखिलेश यादव कह रहे हैं वो किसके साथ जाने वाला है?
देखिए, हर राजनीतिक पार्टी अपने समय समय में सम्मेलन करती रहती है और अलग अलग वर्गों के साथ सम्मेलन करती है।
हम्म
इसका मकसद होता है लोगों से कनेक्ट करना और लोगों तक अपनी बात पहुंचाना।
हम्म
और हर व्यक्ति का अपना एक वोट होता है जिस वोट को अपनी तरफ आकर्षित करना चाहती है।
अच्छा,
जाहिर सी बात है, समाजवादी पार्टी का मुस्लिम वोट काफी लंबे टाइम तक रहा, तो उसको
हाँ दिख गया दिख गया।
मुझे दिख गया, देखिए देखिए मुझे पता है देख पांडे जी, मुझे पता है जी
उसको वो अटैक करने की कोशिश कर रही है। लेकिन मुझे समझना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी एक महाभ्रष्टाचारी पार्टी है, एक महाभ्रष्टाचारी पार्टी है। भारत के इतिहास में अब तक कोई इतनी भ्रष्टाचारी पार्टी नहीं हुई है, इतना भ्रष्टाचारी प्रधानमंत्री हमने नहीं देखा आज तक।
जी, ठीक है, हो गया जी
और हर इतने एक बाद एक महा घोटाले हो रहे हैं। आम आदमी पार्टी पूरे उत्तर प्रदेश में चौबीस को चौबीस अगस्त को जो कल ही है परसों है, वो पूरे प्रदर्शन करेगी हर जिले के अंदर इन महा घोटालों के खिलाफ, ताकि जनता को आगाह किया जाए किस तरह के घोटाले हो रहे हैं।
जी हाँ जी जी
आपने देखा भारत माला घोटाला में ग्यारह लाख करोड़ घोटाला हुआ, जिस रोड बनाने के लिए पैसे की रेट डबल कर दी गए, उसके पंद्रह करोड़ से पच्चीस करोड़ कर दिया, दस करोड़ पर किलोमीटर घोटाला हुआ।
हम्म अच्छा अच्छा हम्म
और द्वारिका में जो एक्सप्रेसवे बनाया गया उसमें उसकी कीमत ढाई सौ करोड़ रुपए पर किलोमीटर रखी गई, निकल गए क्या ने बताया है।
अच्छा।
और पाँच सौ करोड़ पाँच सौ करोड़ रुपए खर्चा किए गए सिर्फ दो किलोमीटर रोड बनाने के लिए।
अच्छा।
और मैं आपको बता दूं, इसरो ने साढ़े चार सौ करोड़ रुपए में मंगलयान भेज दिया था मंगल ग्रह पे।
अच्छा अच्छा।
तो मुझे अफसोस होता है ये ढाई सौ करोड़ रुपए की पर किलोमीटर की लागत से जो सड़क बनी है पाँच सौ पाँच सौ करोड़ की लागत से, वो कहाँ आदमी को लेकर जाएगी?
हाँ अच्छा,
चांद पे लेकर जाएगी कि मंगल पे लेकर जाएगी?
बहुत बढ़िया बात कही, चलिए।
कौन सी ऐसी रोड बना दी ढाई सौ करोड़ पर किलोमीटर खर्चा कर दिया, पांच सौ करोड़ की रोड बना दी। केसी जैन साहब बताइए हमको, कहाँ भ्रष्टाचार, कोई अंत है भ्रष्टाचार का?
अच्छा
हर जगह भ्रष्टाचार, भगवान राम को नहीं छोड़ा।
अच्छा चलिए ठीक है, अच्छा चलिए मुद्दे पे आ जाइए,
लगातार खबरें आ रही हैं कि जमीन के नाम के ऊपर, भगवान राम की जमीन के ऊपर भ्रष्टाचार होता है।
मुद्दे पे आइए, मुद्दे पे मुद्दे पे आइए।
अयोध्या में विकास प्राधिकरण ने अट्ठारह करोड़ रुपए का घोटाला किया, सब सामने आ रहा है।
सैयद मोहम्मद के मुद्दे पे आइए भाई।
मुद्दा यही है कि भारतीय जनता पार्टी महाभ्रष्टाचारी पार्टी है और जनता त्रस्त हो गई है।
अच्छा।
भारतीय जनता पार्टी जब तक है हिंदू और मुसलमान खतरे में नहीं है, लेकिन रोजगार खतरे में है, नौकरी खतरे में है, कानून व्यवस्था खतरे में, महिलाओं की अस्मिता खतरे में, शिक्षा खतरे में, स्वास्थ्य खतरे में, किसान खतरे में, मजदूर खतरे में, सड़कें खतरे में।
हाँ अच्छा। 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 हम्म अच्छा। अच्छा हम्म सब खतरे में हो बोल रहा है इस बार चार सौ पार। सही मोहम्मद तकी सब खतरे में हो, इस बार बोल रहा है बीजेपी वाले चार सौ पार, ये कैसी व्यवस्था है?
और भारतीय जनता पार्टी, लेकिन वो तो बीजेपी वाले बोल रहे हैं ना, बीजेपी वाले कुछ ही बोले, इनके मुंह ये कुछ ही बोले।
अच्छा अच्छा
और कई बार उनकी जमानतें जब्त हो गई कई जगह पे और बहुत बुरी तरह चुनाव हारे।
अच्छा
अभी बीजेपी कितने राज्यों में सरकार रह गई इनकी, और जो इनका सुपड़ा तो साफ हो गया साउथ में, और इधर भी आ रहे हैं, नॉर्थ में भी इनके इनकी बत्तियां गुल होती जा रही धीरे धीरे।
अच्छा अच्छा अच्छा।
ये बीजेपी बहुत घबराई हुई है। और बीजेपी जो दस इस वक्त गौरव जी बात होनी चाहिए, हमने दस साल की पूर्ण बहुमत की सरकार देखी है।
अच्छा, घबराई है। अच्छा।
मैं आपको बता दूं, मेरी याददाश्त में नहीं है कि मैंने कभी पूर्ण बहुमत की सरकार देखी हो।
हाँ
नरसिम्हा राव से लेके अब तक मैंने पूर्ण बहुमत की सरकार देखी है केंद्र में।
दिल्ली में दिल्ली में पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं है क्या? दिल्ली में पूर्ण बहुमत की है क्या?
मैं केंद्र की बात कर रहा हूँ, केंद्र में।
हाँ हाँ
और वहां उसके बाद भी काम गिनाने को कोई काम नहीं है। चार काम ही गिना दे किसी जैसा जो भारत ने प्रधानमंत्री ने किए हो, जिससे भारत को फायदा हुआ हो, मैं इनको मानूं कोई काम नहीं।
चलो ठीक है, चलो ठीक जी
दूसरी बात, जो ये क्लेम करते हैं कि वर्ल्ड गुरु विश्व गुरु बन रहे हैं, वर्ल्ड हंगर इंडेक्स में भारत एक सौ इक्कीस कंट्रीज में एक सौ सात नंबर पे, हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत एक सौ पैंतीस देशों में एक सौ छब्बीस में, सुनिए, और जहां हम आप बैठे हैं प्रेस फ्रीडम प्रेस में भारत जो है एक सौ अस्सी कंट्रीज में एक सौ इकसठवें नंबर पे, और भ्रष्टाचार में भी काफी नीचे है।
हाँ हाँ चलिए ठीक है। अरे भाई इंडेक्स की बात मत करिए भाई। हम्म हम्म अच्छा। अच्छा।
तो इस अगर और रुपया लगातार गिरता जा रहा है, आज भी रुपया नीचे गिरा, तो अगर बीजेपी काम कर रही है
चलिए चलिए ठीक,
ये चुनावी चुनावी मंच समझ रखे हैं भाई,
और बड़ा चीजें हो रही है लगातार, कहाँ कहाँ कहाँ
चलो ठीक है, चलिए
ये ये तो भाषण आपके हो गए
डेवलपमेंट दिख रहा है?
चलिए
सर।
सारा डेवलपमेंट बीजेपी प्रवक्ताओं के मुंह में घुस गया है,
अब मैं जवाब दे दूं
चलिए ठीक है, ठीक है, चल ठीक है, हो गया,
वही निकलता है, पेपर में आता है, सड़क के ऊपर तो नहीं दिखाई देता।
गौरव जी, मैं जवाब दे दूं।
चले हो गया हो गया हो गया हो गया, ठीक है, हो गया।
कि नौ नौ लाख के पर्दे लेने वाले को मैं जवाब दे दूं,
कैसी?
अभी अभी नहीं, कैसे अभी नहीं,
अरे आप जवाब
शराब घोटाला करने वाले को
कैसे अभी नहीं,
आप जवाब देने
जवाब दे
कैसे अभी नहीं,
लायक नहीं है।
दूं मैं।
अभी नहीं, अभी नहीं, बीच बीच में नहीं, चले बीच
भ्रष्टाचार में डूबे हुए लोग, बसर के पास
नगर निगम
में नहीं, बीच में नहीं, बीच में नहीं, प्लीज।
भ्रष्टाचारी लोग, लाखों करोड़ घोटाले करने वाले लोग, भगवान राम को ना छोड़ने वाले लोग,
नगर निगम में ये बैठे हैं, पूरा दिल्ली डूब गया,
हम्म,
वो लोग क्या जवाब देंगे?
पूरा दिल्ली डूब गया,
चलो ठीक है, चलो ठीक है,
वो जवाब देने का अधिकार खो चुके हैं, उनको बोलने का अधिकार नहीं है।
पूरा दिल्ली डूब गया बरसात में,
चले हो गया।
बरसात में पूरा दिल्ली डूब गया। इनके हाथ में कुछ नहीं है।
केसी भाई, केसी भाई प्लीज अब मत बोलिए प्लीज, अभी आपको
दिल्ली आपने डुबोया है,
ये हर बात में कहेंगे
दोबारा मौका दूंगा। केसी भाई प्लीज,
जनता समझ गई दिल्ली की, दिल्ली आपने डुबोया है।
मेरे पास पुलिस नहीं है, मेरे हाथ में कुछ नहीं
केसी भाई,
दिल्ली डुबोने बीजेपी की साजिश सामने
है। अधिकारी मेरे नहीं
सैयद मोहम्मद तकी एंड
आ गई है।
सुनते,
हथनी कुंड बराज से
केसी जैन,
खाली मौज
पानी आपने छोड़ा
दोनों रुक
मस्ती करने के लिए
था,
जाइए भाई,
देने बैठे हैं।
हरियाणा सरकार ने छोड़ा है, आपने सस्पेंड भी
दोनों रुक जाइए, डिबेट खराब मत कर प्लीज।
मौज मौज
किया हरियाणा सरकार ने लोगों को।
चलिए हो गया, चलिए हो गया, हो गया, हो गया, हो गया,
मस्ती करने के लिए वहां बैठे हैं दिल्ली में। खाली आपके हाथ में है कुछ नहीं।
भारत की सबसे भ्रष्टाचारी पार्टी बीजेपी, सबसे ज्यादा भ्रष्टाचारी लोग बीजेपी के अंदर है।
शराब घोटाला होता है तब आपके हाथ में कुछ नहीं रहता है। नौ नौ लाख रुपए के पर्दे, अरे कौन सा पर्दा हटा नौ लाख रुपए का भाई?
हेमंत विश्वास कैमरा शर्मा आ गए वाटर घोटाला करके, और दूसरी पार्टी के लोग सौ सौ करोड़ घोटाला करके आ रहे हैं पार्टी के अंदर।
घोटालों में जो जेल के अंदर है
हसन मुशर्रफ आ गए।
हाँ
वो दूसरों के घोटाले बता रहे हैं।
एक आदमी हो तो बताऊं मैं, यहाँ तो पचासों लोग जो भ्रष्टाचारी थे बीजेपी में विलीन हो गए, बीजेपी में वॉशिंग मशीन में साफ हो गए, धुल गए,
आप तो घोटाले शीला दीक्षित जी के भी घोटाले आप बता रहे थे।
चलिए हो गया,
कलफ हो गए, लगा दिए गए।
अरे आप तो शीला दीक्षित जी के भी
चलिए हो गया, हो गया।
और जिनके
आपकी बात आ गई
घोटाले बता रहे थे, उसी
अजीत पवार, जिनको ये
सैयद
कांग्रेस
भ्रष्टाचारी कहते थे,
मोहम्मद तकी, आपकी बात आ गई,
की गोद में जाके बैठ गए।
अजीत पवार को तो कुंजी दे दी, मंत्री बना दिया उनको, मुख्यमंत्री बना दिया।
प्लीज प्लीज डिबेट खराब मत करिए प्लीज। हो गया, हो गया। गजेंद्र त्रिपाठी बोलेंगे, गजेंद्र भाई बोलेंगे, गजेंद्र भाई जी।
नहीं, उसी कांग्रेस की गोद में जाके बैठ गए जिस शीला दीक्षित पे आरोप लगाते थे कि आर टी आई मांग मांग के आरोप दिखाते थे,
केसी भाई अभी नहीं, अभी नहीं, केसी भाई अभी नहीं, प्लीज। चले हो गया, हो गया, अभी नहीं, केसी भाई अभी नहीं, अभी दोबारा मौका दूंगा। केसी भाई जवाब आप ही को देना है।
अरे पता दर्द बहुत हुआ आपको,
क्या मतलब है डिबेट
चलिए हो गया, हो गया, चलिए गजेंद्र भाई,
दर्द बहुत हो रहा है आपको इसी जनता का।
आर टी आई मांग मांग के दिखा रहे थे
डिबेट का क्या मतलब रह जाता है?
चले आप
ना, कसम
आप आप लोग
लोग बारी बारी बोले,
खा रहे थे
मैंने लगातार
डिबेट खराब मत करिए प्लीज,
केजरीवाल जी, अब
बोलते ही रहेंगे क्या?
प्लीज।
जाके गोद में बैठ गए।
केसी जैन, केसी जैन भाई प्लीज बोलिए, गजेंद्र भाई बोलिए, अपनी बात पूरी करिए जी।
देखिए गौरव भाई, चूंकि चुनाव है तो हर कोई चाहेगा कि अपने अपने वोटर को साधे, इंटेक्ट करने का काम हर पार्टी करती है, कोई नई बात नहीं है।
जी अच्छा अच्छा, हाँ हाँ हाँ,
समस्या यहाँ कहाँ है? यहाँ समस्या यह है कि इस बार बहुजन समाज पार्टी जो सबसे बड़ा खेल उत्तर प्रदेश में करेगी, बिल्कुल करेगी।
हम्म हम्म करेगी, अच्छा,
बीजेपी जो बोल रही है ना कि इस बार अस्सी पार, अस्सी पार का आधार क्या है?
हाँ, अस्सी पार, हाँ, अच्छा अच्छा, आधार पे है, चलिए ठीक है, हम्म
आधार पे आइए आप। आधार यही है कि यदि बहुजन समाज पार्टी, कांग्रेस और सपा एक साथ चुनाव नहीं लड़ती है तो दशा निश्चित तौर से अस्सी पार होगा, ये जान लीजिएगा।
जी, क्या बात, अच्छा,
इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। ये तो ये ये लोग पूरे जानते हैं।
हम्म
समाजवादी पार्टी अकेले भी चुनाव लड़ी है, देखिए हालात क्या हुआ है।
जी
कांग्रेस के साथ भी लड़ी है, क्या हालात हुआ है।
जी
तो हालात से सब लोग हैं वहां परिचित हैं।
जी,
जो आपने कहा अभी कि लोकसभा में आपकी सीटें यहां पर कम हुई हैं, क्यों कम हुई हैं?
हम्म
बहन जी साथ थी, अब बहन जी साथ नहीं है तो हालात वही होंगे जो रहे हैं पहले।
जी, जी जी जी, अच्छा अच्छा, ठीक है,
सीटें नहीं कम होंगी, सीटें बढ़ेंगी, ये भी आप जान लीजिएगा। अब जहां तक रहा कि मुस, मुस्लिम, भाई मुस्लिम क्या होता है?
हम्म अच्छा, हाँ,
वोटर है ना देश का, वो वोटर है इस राष्ट्र का, और जब वो लाभान्वित होगा तो वही आएगा जो लाभ देगा।
बिल्कुल है, क्या बात, कौन लाभ दे रहा है इस समय?
और लाभ क्यों नहीं लाभ हो रहा है ये बताइए।
अच्छा,
किसी भी मुद्दे पर, चाहे वो किसान का ही मुद्दा आप ले लें, अगर उसके खाते में छह हजार जाता है, आठ हजार जाता है, तो वहां वो वोटर है इस राष्ट्र का, नागरिक है इस राष्ट्र का, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई बाद में है वो, ठीक है।
अच्छा, हम्म, क्या बात, बिल्कुल है जी।
तो समीकरण यहीं पे है कि लाभान्वित जब भी कोई लाभ, किसी को भी लाभ मिलता है।
हम्म,
अभी आपसे बताऊं, पिछले चुनाव का जो आकलन हुआ है, सभी सभी पार्टियां जानती हैं इस चीज को कि अस्सी करोड़ लोग लोग जो राशन से लाभान्वित हुए हैं, उसका उसका परिणाम वोटों में बदला है।
जी, हम्म, अच्छा,
और लाभान्वित जो भी लोग होंगे वह वोट देते, यही रही परंपरा।
हम्म,
लेकिन जो आप पार्टी आई राजनीति में, उन्होंने क्या काम किया? उन्होंने कहा हम शिक्षा पे काम करेंगे, इस राष्ट्र के जो मूलभूत जरूरत है उस पे काम करेंगे, हम रोजगार पे काम करेंगे, स्वास्थ्य पे काम करेंगे, ठीक है।
अच्छा, अच्छा, ठीक, ठीक है, ठीक है,
और इससे समाज में एक समाज ने एक अलग रूप में देखने का प्रयास किया कि ऐसी पार्टी आएगी और जो हमारे लिए शिक्षा, ये बताइए, हम आज के डेट में, आज बात हो रही है मुसलमान पीछे हैं, अरे भाई दलितों से भी पीछे हैं, यह रिपोर्ट आ चुकी है कई बार।
ठीक, हम्म,
काम क्या हुआ है? कौन सी सरकार काम की है?
हम्म,
जो आज है वो काम की है या जो थी वो काम की है?
हम्म,
किसी को काम वाम नहीं करना है, किसी को इस वर्ग के लिए काम नहीं करना है, ठीक है।
अच्छा, अच्छा,
मैं कहता हूं हमारे यहां दलित मुसलमानों से अच्छी स्थिति में आए ना, उस पे काम हुआ, चाहे वो कोई भी सरकार रही हो देश में, उसने पूरा वहां पर काम किया तो वो लोग आगे आए, दिख रहे हैं।
हम्म, अच्छा, हम्म,
वैसे ही इस समाज के लिए कोई सरकार काम करना ही नहीं चाहती है, कोई भी पार्टी हो।
तो जाएगा कहाँ? तो जाएगा कहाँ?
हम क्या कर रहे हैं, कोई पार्टी हो, मुस, अरे मुस्लिम समाज तो यह देख रहा है कि वह वक्त कब आएगा कि हमारा भी कोई नेता होगा।
वो तो पता है हमको। हाँ, हम्म, हम्म,
कोई नेता है इनका राष्ट्र में?
ठीक, अच्छा,
कोई नेता है इनका?
क्यों नहीं अरविंद केजरीवाल नेता हमारा,
कौन सा नेता है इनका?
हम्म,
राहुल गांधी नेता हमारा,
सुन लीजिए, अब देखिए, यही देखिए, बता बीच में बीच में बोलते हैं आप लोग, अरे राहुल गांधी नेता होते और
सुनिए सुनिए बीच में, जी जी, हाँ
क्यों नहीं है?
कांग्रेस नेता होती तो दलितों से बदतर हालात में नहीं होते ये।
हाँ, लीजिए जी
मान्यवर, आप आप आंखें मत मुदिए,
सच्चर कमेटी की रिपोर्ट कब आई थी?
जी,
बीजेपी ने रिपोर्ट दिया उन्नीस सौ छिहत्तर के आसपास सच्चर कमेटी की रिपोर्ट क्या गवाही दे रहे हैं।
आपसे आप सुनिए, आपसे आपसे बहुत उम्मीद थी
उसके बाद
हाँ,
इस पूरे देश के सभी जितने भी वोटर हैं, नागरिक हैं, सबको आप पार्टी से बहुत उम्मीद थी।
हम्म, जल्दी बोल। अच्छा, हाँ,
लेकिन आपने क्या किया? आप आए थे राजनीति में स्वच्छता लाने के लिए, शुचिता लेके आएंगे राजनीति में।
हम्म, अच्छा जी, जल लीजिए,
क्या किया आपने? राजनीति को गंदा कर दिया।
हम्म हेमंत विश्वास शर्मा,
आज के डेट में हालात क्या हो गया है देखिए।
हाँ,
अब अब जो आप जो यह है ना कि चूंकि
अब टर्न पे टर्न पे बोलिए
अभी नाम लेना शुरू
मैं आपकी बात
आप,
करूंगा आपको।
बोलूं, देखिए प्लीज, इस तरह से इस तरह से नहीं होता है डिबेट।
तकिया भी नहीं, तकिया भी नहीं, बट टर्न पे बोल जी जी, टर्न पे बोलिएगा अपने।
जहां तक बात है, आप आए तो लोगों को एक उम्मीद जगी, लगा कि अब कुछ अच्छा हो सकता है राष्ट्र में, लेकिन कहां आप आ गए? अरे भाई, जिनको छूने से गंदगी भी गंदी हो जाती है, वहां जाकर के आप बैठ गए।
और आज हालात क्या हो गया कि आप वैसे ही हो गए जैसे वो लोग थे। तो हालात कहां गया? आप आकर के कहां खड़े हो गए? आप एक नई यहां पर ऊर्जा के रूप में आए थे, एक रास्ता दिए थे, एक देश देखता था कि राजनीतिक दल पुनः एक और लोगों को आगे लाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है गजेंद्र भाई, गजेंद्र भाई, आमिर साहब को लेता, आमिर भाई को लेता हूं मैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, दोबारा मौका दूंगा।
आप भी वहीं पे आकर के उसी उसी नाले में गिर गए।
ठीक है गजेंद्र भाई, दो, दोबारा मौका दूंगा आपको। ठीक है, ठीक है, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया तकी भाई, तकी भाई हो गया।
शिवसेना के साथ जो बीजेपी थी वो बहुत गंदे लोग थे क्या?
अभी आमिर साहब भी बोलेंगे। आमिर भाई हो गया, हो गया तकी
नीतीश कुमार के साथ आपने बहुत गंदे लोग थे क्या?
आप शिवसेना नहीं थे, आप आप प्लीज।
भाई, अभी आप डिबेट खराब मत करिए, प्लीज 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 प्लीज, आप लोग लगातार मत बोलिए।
कैसी बात करते हैं आप भी।
आमिर साहब भी बोलेंगे, बोलिए आमिर भाई, बोलिए जी। आमिर भाई
बहुत शुक्रिया गौरव जी कि आपने इस बहस में शामिल किया।
जी जी
पहले तो मैं भारतीय जनता पार्टी के केसी जैन साहब ने बहुत खूबसूरत खूबसूरत बातें की, जिसमें मुसलमानों के लिए बड़ी बड़ी अच्छी बातें करी,
जी हम्म खुशी हुई हुई कि नहीं, खुशी हुई कि नहीं हुई आपको?
गौरव भाई आवाज बढ़वाइए,
लेकिन उन्होंने एक कथनी और करनी की जो बात कही थी गौरव जी, कथनी करनी में भाजपा का कोई फर्क नहीं है।
हाँ जी जी
तो मैं आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी ने पेट्रोल की कीमतों में वादा करा था कि पैंतीस और चालीस रुपए पेट्रोल होगा, जो बजाय पैंसठ से सौ रुपए हो गया।
हाँ जी जी।
इन्होंने तमाम डीजल पे वादे करे थे, तमाम महंगाई पे वादे करे थे, पंद्रह लाख देने के वादे करे थे, दो हजार दो करोड़ प्रतिवर्ष नौकरियों के वादे करे थे। इतनी लंबी लिस्ट थी इनके वादों की, जिसको एक शब्द में माननीय गृह मंत्री जी ने यह कहा कि खारिज कर दिया कि वो चुनावी जुमले थे।
अच्छा जी जी मैं समझ रहा हूँ जी।
गौरव जी, आप मेरी बात समझ रहे नहीं? तो वो चुनावी जुमले कह के खत्म कर दिए गए।
जी
गौरव भाई आवाज बढ़वाइए जरा।
पोजीशन दिन पे दिन बदतर होती जा रही है।
जी बेपानी
पसमानदा के सम्मेलन शुरू कर दिए इन्होंने चुनाव से पहले कि शायद मुसलमानों का, इन्होंने कहा दो हज़ार उन्नीस में कि मुझे इतने परसेंट वोट मिला, दो हज़ार बाईस में कहा मुझे तेरह परसेंट वोट मिला, और वही मुख्यमंत्री इनकी सारी बातों पर पानी फेर देते हैं हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के कि मुझे एक वर्ग वोट ही नहीं देता है।
बेपानी हम्म जी अच्छा। अच्छा।
तो बड़ा सवाल गौरव जी है कि एक जगह पर ये रुकते ही नहीं है।
अच्छा।
या तो ये कहें कि मुझे वोट मिल रहा है मुसलमानों का, या ये स्पष्ट कर दें कि मुझे वोट चाहिए ही नहीं है, मिलता ही नहीं है।
अच्छा, ठीक है,
तो दो ये जो जो छलावे वाली बात है, पाखंड वाली, ये करना बंद करे भाजपा ही। या तो कहें मुझे मुस्लिम वोट मिल चाहिए है, मुझे उसमें मेहनत करनी है।
ठीक है जी
देखिए, सम्मेलनों से अगर वोट मिलता होता गौरव जी तो तमाम सम्मेलन देश के अंदर हुए, वोट वोट मिलता नहीं है।
जी अच्छा।
और ये भी एक कड़वा सच है कि जो इस दौर में राजनीति चल रही है गौरव जी, वो घोर जातिवाद और सांप्रदायिकता की राजनीति चल रही है।
जी जी
अब कोई विकास पे भी बात नहीं करना चाहता।
जी
अगर विकास पे अगर वोट मिल रहा होता तो यकीन जान लीजिए कि दो हज़ार बाईस में उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं बनती और दो हज़ार सत्रह में समाजवादी पार्टी की सरकार नहीं बनती, अगर विकास पे वोट मिल रहा होता।
हम्म अच्छा। अच्छा, क्या बात है।
अगर विकास पे वोट मिल रहा होता गौरव जी तो दो हज़ार उन्नीस में भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रचंड बहुमत फिर नहीं बनती।
हम्म अच्छा।
अब आ जाइए प्रदर्शनों की बात। हमारे विवेक जी ने जैसे कही थी कि प्रदर्शन करें तो भारतीय जनता पार्टी का डंडा मजबूत रहता है, तो इसका क्या मतलब है?
हाँ। हाँ।
तो हम डर के घर बैठ जाएं?
हाँ।
फिर समाजवादी पार्टी का वजूद जिसके लिए हुआ था, प्रदर्शनों और धरनों के नाम पर समाजवादी पार्टी का नाम था।
नहीं, वो कहते हैं स्मृति ईरानी प्रदर्शन करें दोबारा। जी
हाँ वही मैं उसी पर आ रहा हूँ, आप सुन लीजिए गौरव जी।
जी
समाजवादी पार्टी की सरकार में भारतीय जनता पार्टी ने कितने प्रदर्शन करे थे आपको याद होगा। इसी विधानसभा उत्तर प्रदेश के अंदर राजधानी लखनऊ में मैंने देखा कि पुलिस वालों को पटक पटक के, दरोगा को पटक पटक के भारतीय जनता पार्टी वालों ने लाठियों से मारा था।
मुझे ये याद है। जी जी
यह था प्रदर्शन, और यह प्रदर्शन समाजवादी पार्टी के मशहूर था।
लीजिए जी
मुझे याद है अच्छी तरह, हल्ला बोल, कैसा हल्ला बोल हुआ था, दूध याद दिला दिया था सत्ता पक्ष को विपक्ष ने, विपक्ष में विशेष तौर से समाजवादी पार्टी ने।
जी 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 जी
आज वो समाजवादी पार्टी कहाँ है गौरव जी, हम ये जानना चाहते हैं।
हाँ, वो नजर बंद हो जाती है, बोल तो रहे, नजर बंद हो जाती है।
और जिस तरीके, हाँ जिस तरीके जी नजरबंद, अब आप देखिए जब अखिलेश जी जी कहेंगे कि मैं किसानों के समर्थन में जाऊंगा तो जाहिर सी बात है कि पार्टी कार्यालय पे घेर ली जाएंगे, बाहर पेशी लगा दी जाएगी।
हाँ। हाँ। जी। जी।
मैं साधुवाद देता हूं जयंत चौधरी को, वो गमछा बांध करके सर में और किसानों के धरने स्थल पर पहुंच गए थे गौरव जी, प्रियंका जी पहुंच गई थी।
हाँ। जी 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 अच्छा, डरते हैं।
ऐसे राजनीति नहीं होती है, ये डर की और खौफ की राजनीति जो हमारे प्रदेश की मुख्य विपक्ष पार्टी कर रही है समाजवादी पार्टी, ये राजनीतिक कतई मंच नहीं है इस तरीके का, और ना ही ये राजनीति है गौरव जी।
अच्छा। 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 हाँ। हाँ।
डर के कभी राजनीति होती है?
जी।
राजनीति का मतलब यह है कि मैदान में आके लड़, लड़ना, युद्ध करना रण में, और रण में नहीं घर में युद्ध करेंगे तो वहां तो घर में युद्ध हो रहा था अभी तक।
हाँ। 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 हाँ।
अब कुछ थोड़ा मामला ठीक हुए तो उनमें तथा नहीं है कि बाहर आने की।
हाँ। हाँ।
तो गौरव जी ऐसा नहीं होता है ना ये अभी।
अच्छा। हाँ।
और मैं फिर भारतीय जनता पार्टी की तरफ फिर पलट रहा हूँ।
हाँ।
आपको याद होगा अभी चार दिन पहले एक मुख्यमंत्री ने आदेश किया है, मुख्यमंत्री का ही आदेश मैं मान रहा हूं कि हुआ तो सचिव के द्वारा है, कि अब हर अखबार की समीक्षा होगी कि कौन अखबार हमारे खिलाफ छाप रहा है।
हाँ। हाँ। अच्छा।
आप बताइए गौरव जी, ये चौथे स्तंभ की स्वतंत्रता पर ये प्राणघात नहीं है तो क्या है?
बिल्कुल है,
आप ये हमला नहीं है तो क्या है गौरव जी? अब आप ये मीडिया पर भी अंकुश लगाने का एक षड्यंत्र रचा जा रहा है, ये क्या है गौरव जी, मैं आपसे जानना चाहता हूँ।
बिल्कुल है, बिल्कुल।
आप बताइए। अभी हमारे गजेंद्र त्रिपाठी ने बड़ी अच्छी बात कही है ना, इस बात का कोई मोल ही नहीं है, कोई जवाब नहीं है गजेंद्र त्रिपाठी जी गई कि कोई पार्टी मुसलमानों को देना नहीं चाहती है।
क्या बात है।
ये बद से बदतर की पोजीशन जो हुई है सिर्फ मुसलमानों की बहुत बड़ी बेवकूफियों में भी हुई है कि मुसलमान ने ये नहीं देखा भारतीय जनता पार्टी के विरोध में वोट करेगा।
जी। जी। हाँ।
आप देखिए जरा, लेकिन किसी से ये नहीं तय कर रहा है कि तुम हमें क्या दोगे सत्ता में आने के बाद।
क्या बात है।
ये बड़ी बात है गौरव जी। इन्होंने एक बात बहुत अच्छी कही गजेंद्र त्रिपाठी ने और भी कि मुसलमानों का कोई नेता नहीं है, यकीनन कोई नेता नहीं है।
लीजिए।
मुसलमानों ने हमेशा इस देश में नेहरू जी को नेता माना, उसके बाद वी पी सिंह को नेता मान लिया, उसके बाद मुलायम सिंह जी को नेता मान लिया। मुसलमानों ने अपना कोई नेता नहीं बनाया।
हाँ।
इसी देश के लोगों पर भरोसा किया और गैरों पर भरोसा किया, लेकिन मुसलमानों ने अपना कोई नेता नहीं बनाया।
अच्छा।
गौरव जी, यही मुसलमानों की शायद बदनसीबी भी रही।
अच्छा।
तो आपको याद होगा दो हज़ार पाँच में सच्चर कमेटी बनी थी। सच्चर कमेटी की रिपोर्ट से स्पष्ट हो गया था कि मुसलमानों की पोजीशन दलितों से बदतर है, जैसा कि अभी गजेंद्र त्रिपाठी जी ने कहा है।
अच्छा।
लेकिन उसके बाद दो हज़ार नौ में प्रचंड सरकार की बहुमत बनी कांग्रेस की, उसके बाद वही सच्चर कमेटी उठा के फाड़ के डस्टबिन में डाल दी गई। आज तक उस पर कोई बोलता नहीं है। और तमाम मुसलमानों के बड़े नेता जो जिनको पट्टा डाले हुए नेतागिरी का और नेतृत्व का जिन्हें हैजा है मुसलमानों का, उन्होंने भी नहीं पूछा कांग्रेस से कि तुमने सच्चर कमेटी बनाई थी, उस सच्चर कमेटी का क्या हुआ, उस सच्चर कमेटी पे काम क्यों नहीं हुआ। मैं यही बात भारतीय जनता पार्टी के लोगों से कहना चाहता हूं कि इस देश में मुसलमान त्रस्त था, भाजपा की सरकार प्रचंड बहुमत की बनी। अगर भाजपा राजनीति करना जानती तो बेहतर तरीके से मुसलमानों को गले लगाती। मुसलमान भी इस देश का नागरिक है, मुसलमान का ये छूता नहीं है। इस देश की आजादी के लिए मुसलमानों ने उतनी ही कुर्बानियां दी है।
अच्छा।
जितनी इस देश में हिंदुओं ने दी है, सिखों ने दी है, ईसाइयों ने दी है।
तो मुसलमान जाएगा कहाँ? ये बर ये सम्मेलन कर रहा है अखिलेश यादव, तो कहाँ जाएगा? जाएगा क्या? बोल रहा है कि समाजवादी पार्टी सहयोग करेंगे।
देखिए गौरव जी, आप फिर वहीं पर आ गए और इस मुद्दे पे कोई बोला ही नहीं।
जी
गौरव जी, सम्मेलन हमने पहले कहा था कि सम्मेलन इनकी अखिलेश जी की ये हताशा, ये निराशा मान लीजिए कि ये सम्मेलन कर रहे हैं और अब तक कोई बड़ा चेहरा, बड़ा चेहरा से मुराद स्पष्ट मैं कर दूं कि आजम खां का
हाँ। हम्म
हेलो हेलो,
कहीं नाम नहीं।
लीजिए।
आप आजम खां को होना चाहिए था, नहीं थे।
हाँ जी मैम,
अब इनको इन्होंने इंपोर्ट कर रहे हैं। अबू आसिम आजमी को महाराष्ट्र से लेके आ रहे हैं, हालांकि वो उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, आजमगढ़ के रहने वाले हैं, लेकिन अबू आसिम आजमी की मुसलमानों में क्या हैसियत है गौरव जी, आप बताइए।
जी बिल्कुल है। जी जी जी।
आजम खान इनका इतना बड़ा चेहरा, उसको तो मरणावस्था में छोड़ दिया, पहुंचा दिया है। अब आप अबू आसिम आजमी को इंपोर्ट करके ला रहे हैं, अबू आसिम आजमी की वोट दिला देंगे मुसलमानों का।
अच्छा। हम्म बिल्कुल सही बात।
एक बात बहुत अच्छी तरह समझिए गौरव जी, आप भी और जितने पैनलिस्ट बैठे हैं वो समझ लीजिए कि इस बार उत्तर प्रदेश में अखिलेश मुसलमानों की मजबूरी हो सकते थे दो हज़ार बाईस में, लेकिन चौबीस में मुसलमानों की मजबूरी अखिलेश जी नहीं है, ये इस पर समझ लीजिए आप।
जी। हाँ हाँ। लीजिए लीजिए लीजिए, ठीक है। केसी जैन, आप अपनी बात रखिए, फिर मैं विवेक पांडे को लेता हूँ।
जी
जी जी
जी देखिए
गौरव जी, अब इजाजत, छियालीस हो गया।
जी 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 जी
देखिए गौरव जी,
जी
अभी हमारे समाजवादी पार्टी के साथी कह रहे थे, बार बार उन्होंने इस चीज को दोहराया कि समाजवादी पार्टी ने मुसलमानों के लिए बहुत काम किया और आज भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि काम नहीं किया, आप तो हम पे आरोप लगाते थे।
जी हाँ। हम्म
यानी कि इन्होंने इस चीज को माना समाजवादी पार्टी ने कि ये सिर्फ और
हम्म हम्म
दिमाग से पैदल हैं।
सिर्फ केवल और केवल जनता को बरगलाने का काम करते,
मैंने माना नहीं, मैंने सवाल उठाया है कि सच क्या है, आप बताइए।
हम्म अच्छा, काम नहीं किया।
काम नहीं किया इन्होंने। काम किया होता तो सीना ठोक के कहते कि हाँ हमने काम किया, लेकिन ये कह रहे हैं कि भाई आप हम पे आरोप लगाते थे कि हमने काम किया, यानी कि इन्होंने काम नहीं किया।
हम्म अच्छा, ने काम नहीं किया। हम्म
हम अगर इन पे आरोप लगाते थे कि आपने काम किया और ये कह रहे हैं इसका मतलब काम नहीं किया इन्होंने।
अच्छा, नहीं किया। अच्छा। हाँ हाँ
और दूसरी बात, ये काम क्या करते थे? अगर भारतीय जनता पार्टी पे आरोप लगा दी तुष्टिकरण का तो क्यों लगा दी?
अच्छा,
आप देखिए कि जिस समय सी ए ए आया उस समय जनता को उद्वेलित करने का काम उत्तर प्रदेश में किसने किया?
अच्छा, अच्छा,
समाजवादी पार्टी ने किया। कहा कि इसका हम विरोध करते हैं, सड़कों पे उतरिए, तमाम जगहों पे धरना प्रदर्शन हुए।
अच्छा,
लखनऊ में आपको याद होगा कि लखनऊ में घंटाघर पे भी हम जो है महीनों धरना प्रदर्शन फर्जी का चलता रहा। आज भी सी ए ए लागू है, कितने लोगों को देश से बाहर कर दिया गया।
अच्छा,
तो ये जनता को बरगलाने का काम करते रहे।
अच्छा,
जब भगवान राम मंदिर पे सुप्रीम कोर्ट पे निर्णय आया तब समाजवादी पार्टी के तत्कालीन मुखिया ने ये कहा, श्री मुलायम सिंह यादव जी ने, कि जनता, मुस्लिम जनता अपने आप को ठगा महसूस कर रही है।
हाँ। अच्छा,
अरे मुस्लिम जनता ने तो कहा साफ साफ कि आप बनाइए मंदिर, कोई दिक्कत नहीं है, जो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय हमें मानिए।
ठीक है,
लेकिन समाजवादी पार्टी ने क्या किया, उनके मुखिया ने कहा कि जनता अपने को ठगा महसूस कर रही है।
अच्छा,
यानी सुप्रीम कोर्ट का निर्णय भी गलत है।
अच्छा, ठीक है,
इसी तरीके से इन्होंने क्या किया, जनता को संतुष्ट करने के लिए अयोध्या में राम भक्तों पे गोली चलाने का काम किया।
हाँ। जी।
इन्होंने क्या किया, जब अखिलेश यादव जी आए तो अखिलेश यादव जी ने आतंकवादियों के मुकदमे वापस लेने का काम किया, संतुष्ट करने के लिए केवल।
अच्छा,
बीजेपी ने क्या काम कर दिया मुसलमानों के लिए?
को गलत तरीके से
गुंडों माफियाओं को खुला छोड़ दिया, गुंडों माफियाओं को इन्होंने खुला छोड़ दिया
पूर्ण बहुमत की सरकार रही है दस साल,
हाँ,
कि भाई आप क्राइम
बहुत सारे बिल लेके आए, मुसलमानों के लिए बिल ले आते।
कोई खिलाफत नहीं होगी आपके, आप जो है आप क्राइम करिए,
अरे केसी जैन साहब, लगातार सरकार रही दस साल, पूर्ण बहुमत की, बहुत सारे बिल लेके आए,
गौरव भाई,
क्राइम
किसान बिल लेके
तकी
पे क्राइम
आए।
भाई, तकी
गौरव भाई,
करिए।
भाई एक मिनट,
केसी जैन जी को
ये काम
विवेक
भाजपा में जाने की
इन्होंने
पांडे बोलेंगे, विवेक पांडे बोलेंगे।
आवश्यकता क्या पड़ी?
मुसलमानों के लिए किया, यानी कि विकास की राजनीति नहीं की, विनाश की राजनीति की
जब तक समाजवादी पार्टी की सरकार थी, केसी जैन ने मलाई काटी समाजवादी में,
अच्छा,
मुसलमानों के लिए, और
उसके बाद ये
केसी भाई कुछ बोल रहा है विवेक
क्या
भाजपा में चले
पांडे,
उनके हितैषी बने
गए, गौरव भाटिया भाजपा
केसी भाई विवेक पांडे कुछ
रहे।
में चले गए।
बोल रहा है आपके लिए, बोलिए विवेक पांडे क्या बोल रहा है?
जी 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 जी, जी बताएं, बताएं जी।
केसी जैन जी से मैं ये सवाल पूछ रहा हूं कि समाजवादी सरकार जब तक थी तब तक तो ये समाजवादी पार्टी में थे, उसके बाद अचानक क्या हुआ कि भाजपा के आते ही भाजपा में चले गए।
अच्छा, अच्छा,
नहीं नहीं नहीं, आप बता रहे हैं
गौरव भाटिया को भी ले गए साथ में।
अच्छा लीजिए,
ना, अरे आपकी दूसरी भाभी हमारे साथ है,
आप गौरव भाटिया को ये ले गए कि ये गौरव भाटिया इनको ले गए, ये स्पष्ट कर दीजिए जरा।
अच्छा
अपर्णा अपर्णा यादव जी हमारे साथ में है अब भी।
जी लीजिए
कुछ उनका कुछ किया नहीं है, लेकिन
शिवपाल जी पार्टी छोड़ के चले गए।
अरे चिल्लाइए मत
जी,
वो लोग
अरे आपकी
भाई,
मत देते,
पार्टी में कुछ बचा नहीं,
सुन लीजिए
हाँ
कोई मंत्री बुला देते उनको
आपकी
कैसे किसने
करते।
पार्टी अपने लोगों की दुश्मन हो गई।
किसको भ्रमित किया। सुप्रीम कोर्ट ने मुजफ्फरनगर दंगों के भाजपा नेताओं की फाइलें खुलवा दी है
अब मैं एक नाम बताऊं, पार्टी की संस्थापक आपको क्यों छोड़ दिए?
हाँ
और खुलेंगी अभी सबकी, रुक जाइए भाई।
अपने गिरेबान में झांकिए ना।
किसने भ्रमित किया समाज को वो सब सामने आएगा।
आपके कहना सही है, मैं नहीं कह रहा हूं आप गलत
हाँ
केसी जैन जी डर कर तो नहीं चले गए भाजपा की तरफ?
कह रहे हैं, लेकिन संजय सेठ,
हाँ
केसी जैन जी डर कर तो भाजपा की तरफ नहीं चले गए, जरा इसका जवाब दे दीजिएगा।
पूर्व प्रधानमंत्री जी के बेटे नीरज शेखर जी, अशोक वाजपेयी जी
हाँ,
गौरव भाई पूछ
बुलाइए,
और तमाम
लीजिए भाई,
बुलाइए आप
सारे एम एल सी,
केसी जैन जी इतना क्यों डर गए थे?
चलिए
बोलिए।
मुक्कल नवाब जी, ये सब भारतीय जनता पार्टी में क्यों आ गए?
तकी बोल रहा है कुछ, तकी कुछ बोलना चाह रहा है केसी जैन, तकी सैयद मोहम्मद तकी कुछ बोलना चाह रहा है आपको।
क्यों आ गए भारतीय जनता पार्टी में?
मैं पूछना चाहता हूँ केसी जैन साहब से,
क्यों छोड़ के आ गए? आपके अपर्णा यादव जी आ गई,
हाँ
केसी जैन साहब के ऊपर
क्यों आ गई?
हाँ
केसी जैन साहब के ऊपर सवाल ज्यादा उठता है। अगर मुसलमानों के हितैषी थे तो सच्चर कमेटी की रिपोर्ट लागू कर देते।
हाँ
पूर्ण बहुमत की सरकार रही दस साल लगातार, बहुत सारे बिल लेके आए, एक
हाँ हाँ
अरे आपके
बिल मुसलमानों के ले आते।
एक मुसलमानों को भला कर देते।
आपको बड़ी चिंता हो रही है,
अरे कांग्रेस की तो पूर्ण बहुमत सरकार नहीं थी, मिली
हाँ
परेशान मत होइए।
जुली सरकार थी,
हाँ
जिसकी गोद में जाके बैठे हैं ना,
लोग कम थे। आपकी तो पूर्ण बहुमत की सरकार थी, आपको
हाँ।
कोई भला नहीं होने वाला है आपका।
थ्री not three थे आपके, आप क्यों नहीं आपने मुसलमानों का भला
अच्छा
आपको एक भी सीट नहीं मिलने वाली है लोकसभा चुनाव में।
किया? आपने मुसलमानों को, आप भी मुसलमानों को वोट बैंक में इस्तेमाल कर रहे हैं। आपने मुसलमानों को इस्तेमाल किया लोगों को चढ़ाने के लिए, आपने मुसलमानों को इस्तेमाल किया हिंदू भाईचारा खत्म करने के लिए।
अच्छा, आप आप ये बताइए, आप ये बताइए, आम आदमी पार्टी
आज से पहले आज से पहले हिंदू मुसलमान भाई एक साथ रहते थे।
अच्छा।
आपने इतना जहर घोला है भ्रष्टाचार खत्म करने के लिए, आपने भाईचारा खत्म
आम आदमी पार्टी हिंदू मुसलमान पे चुनाव लड़ रही है क्या?
अच्छा।
किया है और अपना भ्रष्टाचार लेके आए आप।
सपा लड़ सकती है चुनाव हिंदू मुसलमान पे?
ये हिंदू मुसलमान के भाईचारे खत्म करने की जो कीमत है वो भारत ने बहुत बड़ा भ्रष्टाचार के रूप में चुकाई है।
आम आदमी पार्टी हिंदू मुसलमान पे चुनाव लड़ रही है कि अपने घोटालों पे चुनाव लड़ रही है?
अच्छा,
लाखों करोड़ का घोटाला हो गया है
लीजिए।
आम आदमी पार्टी अपने घोटालों पे चुनाव लड़ रही है।
और देश में कोई सवाल पूछ नहीं सकता है। आप प्रेस पे पाबंदी लगा रहे, आप मीडिया पे पाबंदी लगा रहे, आप सुप्रीम कोर्ट जज के फैसले को नहीं मान रहे, आप फैसले पलटे ले रहे, आप अलग अलग बिल लेके आ रहे।
इन्होंने पैसा खूब इकट्ठा कर लिया है, खूब घोटाले करके पैसा इकट्ठा कर लिया है। नौ नौ लाख रुपए के पर्दे
हम्म
अरे एक बिल मुसलमानों के ले आते,
कांग्रेस की गोद में जाके बैठ गए।
हम्म
मुसलमानों का प्रिपरेशन कर देते,
केसी जैन
नौ नौ लाख रुपए के
कुछ तो
जी झूठ मत
पर्दे बताइए
आरक्षण देते
बोलिए भाई।
ना।
मुसलमानों को, मुसलमानों को आरक्षण दे देते कुछ, क्यों नहीं दे रहे मुसलमानों को आरक्षण?
अरे बोलती क्यों बंद हो गई आपकी भाई? अरे तकी साहब बोलती क्यों बंद हो गई आपकी?
पसमानदा समाज को आरक्षण दे दिए ना, क्यों नहीं दे रहे?
इधर उधर भाग रहे हैं।
पसमानदा समाज को आरक्षण दे दिया ना, बिल ले आइएगा आप, अभी भी छह महीने हैं, एक बिल ला सकते हैं आप मुसलमानों का आरक्षण के लिए, दे
नौ लाख के पर्दे के बारे में बता दीजिए ना।
बताइए।
दिया उनको आरक्षण।
हाँ
मुसलमानों के बड़े हितैषी हैं आप,
गौरव जी, गौरव
जी।
कोई पद दे दिए?
जी, गौरव जी,
कितने मुसलमान आपके अच्छे पद के मंत्री है बताइए?
हाँ बोल लीजिए। हाँ
उत्तर प्रदेश में कितने मुसलमान मंत्री बताइए?
गौरव जी, आम आदमी
बोलिए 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 बोलिए।
एक मुसलमान मंत्री नहीं है बीजेपी के अंदर।
पार्टी भी राजनीति करते करते हिंदू मुसलमान पे उतर आई।
अच्छा उतराइए। हाँ
आज आम आदमी पार्टी हिंदू मुसलमान की राजनीति कर रही है,
अरे आप हिंदू मुसलमान का बात कर रहे हैं।
हाँ अच्छा।
ये तय हो गया। हम तो सबका साथ सबका विकास लेके चल रहे हैं,
आप बताइए कितने मुस्लिम मंत्री हैं आपके यहाँ?
हाँ
उत्तर प्रदेश में कितनी मुसलमान बीजेपी मंत्री है, कितने कैबिनेट रैंक के मंत्री है, क्या क्या पद दिए मुसलमानों को बताइए मैं आप।
लेकिन लेकिन केजरीवाल जी को शर्म आ रही होगी। तकी साहब, आपके
हाँ
आपने तो एक मुसलमान को टिकट नहीं दिया
बयानों पर केजरीवाल जी को शर्म आ रही होगी
हाँ
विधानसभा चुनाव के अंदर।
कि जो पार्टी जो पार्टी विकास की राजनीति पे सत्ता में आई, आज वो हिंदू मुस्लिम कर रही।
हम्म हाँ लीजिए।
अरे मैं सवाल पूछ रहा हूं आपसे, ये तो आपका मुद्दा है,
जो लोग देख रहे होंगे, जो लोग देख रहे होंगे,
अरे केसी जैन जी, भाजपा से ज्यादा हिंदू
आपने क्या किया?
हम तो सबका साथ सबका विकास कर रहे हैं।
मुस्लिम किसने किया आज तक?
हमने
केसी जैन जी,
कहा विकास सबका किया आपने?
क्या नहीं दिया, क्या
आप क्यों
भाजपा से ज्यादा हिंदू
नहीं दिया,
नहीं बिल लेके आए?
जी।
मुस्लिम किसने किया?
आप बिल लेके आते तो हम जानते।
क्या नहीं दिया? लेकिन हाँ, नौ नौ लाख के पर्दे हमने किसी को नहीं दिए खरीद
हम्म
गौरव
लीजिए, फिर पर्दे पे आ गए,
के।
भाई झूठ बोल रहे हैं आप बैठ के, भाजपा से
हमने शराब
पर्दे बहुत आते भाई।
ज्यादा हिंदू मुस्लिम किसने
अरे
हमने शराब एक
किया है?
अरे पांच सौ करोड़ रुपए की सड़क बन गई, इतने
के साथ एक फ्री नहीं दी,
जी
में तो लोग नासा नासा वाले मंगलयान पहुंच गए, इसरो मंगलयान पहुंच गया।
हमने एक के साथ एक शराब फ्री बोतल नहीं दी, हमने
गौरव भाई झूठ बोल रहे हैं
जी
सॉस का
यार।
चलो ठीक है,
घोटाला नहीं किया,
पांच सौ करोड़
वे पांडे बोल रहा भाई,
हमने घोटालों पे
पांच सौ करोड़ की
चले हो
घोटाला
सड़क में कहाँ जाएगा
गया।
नहीं किया।
आदमी?
वे पांडे बोलेंगे, वे
चांद पर
हम ये नहीं कहते
पांडे बोलिए।
जाएगा कि मंगल ग्रह पर
भाई मेरे पास कुछ नहीं है।
चलिए तकी भाई हो गया, तकी भाई हो गया, हो गया
जाएगा? साढ़े चार सौ करोड़ के ऊपर इसरो ने जहाज भेज दिया मंगल ग्रह
आपने आपने
सैयद मोहम्मद तकी
के ऊपर।
एक दलित
हो गया भाई, खराब मत करिए भाई।
मेन
वे पांडे बोलिए, वे पांडे बोलिए, क्या बोल रहा है वे पांडे बोलिए।
आपने एक आदिवासी दलित महिला का विरोध किया, राष्ट्रपति बनने भी उसका
गौरव भाई मैं ये पूछ रहा हूँ
आपने जनता को
विरोध किया आपने।
कि ये तो
बेवकूफ बनाया, खाली
आप महिला विरोधी है,
देश का एक एक पत्रकार जानता
धर्म के
आप
है कि
नाम के ऊपर लड़ाया
दलित विरोधी है,
भाजपा से ज्यादा हिंदू मुस्लिम की
लोगों को।
आप दलित विरोधी है और महिला
राजनीति किसने की है।
अच्छा
विरोधी है।
इस देश में भाजपा की
केजरीवाल जी दलित विरोधी है,
जोर से बोलिए।
राजनीति का आधार क्या है?
महिला विरोधी है।
केसी जैन जी जो बैठ करके झूठ परोस रहे हैं, जो
एक एक आदिवासी महिला को राष्ट्रपति
हाँ
लोगों को, जनता को भटका रहे हैं,
बनाने के लिए
हाँ
और इनकी संस्थाएं, इनके नेता जो बड़े बड़े भ्रष्टाचार करते जा रहे हैं विभागों के माध्यम से
उन्होंने विरोध किया, कांग्रेस का दिया, कांग्रेस का दामन पकड़ लिया,
किसी कुछ बोल सुन लीजिए,
अपने,
उस कांग्रेस का दामन पकड़
स्वाति मालीवाल
उसकी जिम्मेदारी कब तय
लिया,
किसी जन सुन लीजिए,
आम आदमी पार्टी
करेंगे ये?
उस
की है।
विवेक पांडे बोल रहे हैं
मैं तो
कांग्रेस का दामन
भाई आप पे,
ये सवाल पूछ रहा हूँ
आज पकड़ लिया है जिसको कहते थे जिसको कहते थे सबसे
विवेक पांडे आप पे आरोप लगा रहे हैं। किसी जन, किसी जन भाई आप पे विवेक पांडे आरोप लगा रहे हैं।
अरे वो आम आदमी पार्टी पे भाई उतार रहे ना,
दागी, सबसे भ्रष्टाचार पार्टी
जी बोलिए विवेक पांडे
आम आदमी
है,
बोलिए,
पार्टी ज्यादा खतरा है उनको,
सबसे भ्रष्टाचार
विवेक पांडे बोलिए भाई।
इसलिए आम आदमी पार्टी के
पार्टी
भाई, मैं ये पूछ रहा हूँ
वो ज्यादा
कहते थे, बच्चों
केसी जैन
टैक्स लगा रहे हो।
की कसम खाते थे।
जी को बोलिए सत्ता में है,
हाँ
केजरीवाल जी ने अपने
गैर इलेक्टेड तो उनके जवाब
भाजपा किसी
बच्चों की कसम खाई
दे भाई।
पार्टी डरती है तो आम आदमी पार्टी डरती है।
थी कि हम गठबंधन नहीं करेंगे कांग्रेस से, उसी कांग्रेस से आपने गठबंधन कर
भाई बारी बारी बोलिए, बारी बारी बोलिए जी।
अरे आप बीजेपी बीजेपी सिर्फ आम आदमी पार्टी डरती है, वो डर दिख रहा है आपका।
लिया जिससे आप कसम खाते थे। आप कहते थे हम गाड़ी नहीं लेंगे, वी I P बंगले नहीं लेंगे, आप सारी सुविधाओं का इस्तेमाल कर रहे हैं,
आप सपा में नहीं बोल रहे, आम आदमी पार्टी पीछे पड़ गए आप, ये डर दिख रहा है आपका।
केसी जैन जी, केसी जैन जी,
सारी सुविधाओं का इस्तेमाल कर रहे हैं आप।
आम आदमी पार्टी डरती है
भाजपा इस देश का,
आज आपके
बीजेपी,
चलिए हो गया,
पास कौन सी सुविधा नहीं है,
गौरव भाई मेरी
डरपोक
हो गया,
बात आ जाए,
पार्टी बीजेपी,
फिर भी घोटाले पे घोटाले कर रहे हैं, नौ नौ लाख
जल्दी मैं फिर दो मिनट बचे प्लीज,
बैकडोर
रुपए के पर्दे के
गौरव भाई
दो मिनट
से बिल लेके
लेकर
मेरी
बचे, डिबेट खराब मत कर प्लीज।
आती है।
विवेक पांडे जवाब दीजिए, फिर गजेंद्र भाई को लेता हूँ। बोलिए विवेक पांडे बोलिए।
गौरव भाई मुझे लगता है केसी जैन जी की पार्टी और इनके नेता जितना हिंदू मुस्लिम करते हैं, मुझे तो ये लगने लगा है कि कहीं ऐसा ना हो कि भाजपा भी पाकिस्तान फंडेड हो, भाजपा भी इस देश के विरोधियों से फंडेड हो।
हाँ लीजिए, अरे ये कौन सी बात है भाई। अच्छा बीजेपी, अच्छा अच्छा
बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो सवाल उठा रहा हूं, मुजफ्फरनगर दंगे की फाइलें सुप्रीम कोर्ट क्यों खुलवा रही है, बताइए ना मुझे।
अच्छा अच्छा
इन्होंने तो आरोप वापस ले लिए थे,
हम्म
अरे आतंकवादियों के मुकदमे वापस लेने वाली पार्टी,
ऐसा क्या सामने आ गया? इसका मतलब कि कहीं ना कहीं इन्होंने जात को जानबूझ के बरगला के बंद किया था।
हाँ
इस देश में जितने भाजपा नेताओं को देख लीजिए,
अखिलेश यादव जी ने एप्लीकेशन दी थी।
हाँ
अरे ये तो बेचारे भटके हुए लोग हैं, बच्चों से गलतियां हो जाती है,
हिंदू मुस्लिम पाकिस्तान, इसके अलावा इनके पास कोई विषय नहीं होता। भाई पाकिस्तान में ही ऑफिस खोल लेना, बोलिए भाजपा अपना मुख्यालय पाकिस्तान
हाँ
आतंकवादियों के मुकदमे वापस ले रहे थे आप,
में खोल दे और वहीं से संचालन करे।
चले ठीक है,
बिन बुलाए इस देश की धरती पे
भूल गए आप, भूल गए।
चले गजेंद्र भाई बोलेंगे अब, गजेंद्र त्रिपाठी बोलेंगे, बोले जल्दी बोलिए, जल्दी
पहली बार पाकिस्तान, मेरी बात आ जाए,
बेटियों की लाशें मिला
बोलिए।
गौरव
करती
मेरी बात आ जाए,
भाई
थी
इस देश की धरती
देखिए,
मुख्यमंत्री आवास के पास
पे पहली बार
गौरव भाई
में,
सुन लीजिए,
देखिए, अभी तक
मुख्यमंत्री आवास के पास
मेरी बात आ जाए।
अभी तक जो इतनी बातें हुई, इस
बेटियों की लाशें मिला करती थी।
चाहे गजेंद्र त्रिपाठी बोले, समय हो गया
बात इस बात का मूल मूल यही रहा कि हम बात कर रहे हैं मुस्लिम वोटर पर, मुसलमानों की आज की स्थिति पर।
जी। या तकी सही में तकी पे क्यों आप हमलावर हो गए थे अचानक से?
ठीक है, देखिए मैं क्या कह रहा हूं आपसे, मुस्लिम नेता का न होना मुसलमानों के लिए सबसे बहुत जो सबसे बदतर जो स्थिति आज है ना, मुस्लिम नेताओं का न होना है।
अच्छी राजनीति करने आए थे, समझ नहीं आया था जी। अच्छा
और हर पार्टी चाहती है कि कोई इनका नेता न हो, नेता रहेगा इनकी बात करेगा। एक नेता जब रहता है ओवैसी बोलता है ना पूरे देश में, बोलता है ना, अकेला अकेला बोलता है।
फिफ्टी एट फिफ्टी एट जी जी
और मुसलमान यदि यहां पर चाहता है अपनी स्थिति को ठीक करना तो नेता बनाना पड़ेगा, नेता को खड़ा करना पड़ेगा।
हाँ, क्या बात है, क्या
मुसलमान हिंदू भाइयों पे विश्वास करता है,
और नहीं अगर ऐसा है तो
हाँ
अरविंद केजरीवाल को नेता समझता है,
ऐसे ही
हाँ
संजय सिंह को नेता समझता है, मनीष
ऐसे ही लोग आएंगे, उनका दोहन
केजरीवाल नेता है,
सिसोदिया को नेता समझता है, सत्येंद्र जैन
करेंगे, उनका दोहन
बोला केजरीवाल नेता है,
को नेता समझता है,
करेंगे, उनको लूटेंगे,
हाँ
और आम आदमी पार्टी के लोगों को अपना नेता समझता
उन उनकी स्थिति आज आज
बोला आम आदमी पार्टी
है, राघव
बताइए, ये
नेता है,
चड्ढा को नेता समझता है,
बताइए सत्तर साल की
गौरव भाई एक सवाल,
आम आदमी पार्टी के लोगों को नेता समझता है।
आज मैं क्या कह रहा हूं,
आम आदमी पार्टी हिंदू
बोलिए।
देखिए
मुसलमान नहीं
गौरव भाई
आम आदमी
करती ना
एक सवाल,
पार्टी उसी रास्ते पर आज
मुसलमान में नुकसान करता है
हेलो भैया, भैया नमस्कार, लाइव हूँ
आ गई, भारतीय जनता पार्टी जिस पर
गौरव भाई एक सवाल,
भैया, पांच मिनट की बात करिए, लाइव हूँ अभी सात से आठ।
इनको ले जाना चाहती थी, भारतीय जनता पार्टी इनको
ना। दिल ना
गौरव भाई एक सवाल जो भाजपा की जड़ें खोद देगा अभी।
जहां ले जाना चाहती थी, आम आदमी आम
अच्छा
भारतीय जनता पार्टी
आदमी पार्टी वहीं आ गई आज।
चले, हो गया हो
गौरव भाई
भारतीय जनता पार्टी
गया हो गया
ये नेता बन रहे हैं
के बहुत नाम है
हो गया। आप सभी
मुसलमानों का।
तेरे तेरे
का इस कार्यक्रम जुड़ने के बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। तो यहाँ पर चर्चा बड़ी महत्वपूर्ण चर्चा थी। यहाँ पर जिस तरह से सम्मेलन हो रहे हैं, ओबीसी वर्ग का कल सम्मेलन समाजवादी पार्टी द्वारा किया गया और आज मुस्लिम वर्ग को साधने का प्रयास किया सम्मेलन के माध्यम से। खैर अब चुनाव पास आ गए हैं, रणनीति बनानी जरूरी है, सम्मेलन का दौर चलता रहेगा। पर आज डिबेट में जो तमाम चीज़ें निकल के आई, सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर जो आज विशेषज्ञ थे गजेंद्र त्रिपाठी, उन्होंने बहुत बड़ी बात कही कि मुस्लिम वर्ग का कोई नेता ही नहीं है जो मुस्लिम वर्ग को प्रतिनिधित्व कर पाए, जो उसका नेतृत्व कर पाए। उन्होंने जिस तरह से तमाम नेताओं को अपना माना और उन्हीं के सहारे अपने आप को जीवंत रखा, पर आज भी जिस तरह से उन्होंने कहा है कि मुस्लिम वर्ग का वास्तव में कोई नेता ही नहीं है, तो यहाँ पर आने वाले समय में कौन नेता बनेगा, ये वर्ग किसके साथ जाएगा, किसके साथ रहेगा, किसको जनाधार देगा, ये फिलहाल फैसला इस वर्ग के हाथ में है। पर एक बात तो स्पष्ट है कि चुनाव को देखते हुए यहाँ सभी लोग इस वर्ग की तरफ अपने आप को रखेंगे, चाहेंगे ये वर्ग उनके साथ आए। पर ये वर्ग को समझना पड़ेगा कि उनका सच्चा हितैषी है कौन। केवल पार्टी ना देखिए, व्यक्ति ना देखिए, योजनाओं को देखिए, उन व्यवस्थाओं को देखिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात है, ऐसे प्रत्याशी को कुर्सी दीजिए जो प्रत्याशी जाति धर्म अस्सी बीस और तमाम जो अमाया व्यवस्था है राजनीति की, उससे अलग विकास की राजनीति करे। और जो विकास की राजनीति करने वाला प्रत्याशी होगा वो भले ही किसी वर्ग का हो, अगर उसको वोट दिया जाएगा, ये वर्ग उसके साथ जाएगा, तो शायद देश का विकास भी होगा। और महत्वपूर्ण बात यह है कि इस वर्ग का उद्धार भी होगा, क्योंकि आज भी ये वर्ग हाशिए पर है, आज भी इस वर्ग को बेहतर करने के लिए बहुत कुछ कदम उठाने बाकी हैं। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime Tv, सच साहस सरोकार।